तो अब मैं GST बताने जा रहा हूँ। देखो GST में कई सारी चीजें ऐसी आएंगी जो आपने पहले कभी नहीं सुना होगा, तो अब आपका कंसंट्रेशन एकदम यहीं पे चाहिए मेरे को, बहुत अच्छे से समझ आनी चाहिए आपको सारी चीजें। कोई पॉइंट नहीं क्लियर होता तो अभी अभी तुरंत पूछ लेना। तो आप जरा मुझे बताओ कि कितने तरह के टैक्स हैं इंडिया में? मेनली दो तरह के हैं, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स मैं बताता हूं क्या होता है। डायरेक्ट टैक्स को सिंपल में याद रखना आप, वैसे बहुत सारे डायरेक्ट टैक्स होते हैं जैसे वेल्थ टैक्स होता है, लेकिन मैं आपको नहीं पढ़ाने वाला, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ाऊंगा, इनकम टैक्स। ठीक है, तो जो मेनली चलता है सबसे ज्यादा क्या चलता है, इनकम टैक्स। तो इनकम टैक्स की बात करते हैं। पहले तो बताओ इनकम टैक्स क्या होता है, आप में से किसी को अगर कुछ पता हो तो बताओ। देखो इनकम टैक्स पहले तो मैं समझाता हूँ होता क्या है। जैसे मान लेते हैं कि मैं हूँ, मैं एक नॉर्मल जॉब कर रहा हूँ, कंपनी में काम कर रहा हूँ और मेरे को सैलरी मिलती है, मान लेते हैं एक लाख रुपए पर मंथ सैलरी मिलती है। ठीक है, तो मैंने पूरे साल में कितना कमा लिया, बारह लाख रुपए। तो मैं कमा के बैठा हुआ हूं आराम से। अब गवर्नमेंट क्या कहेगी, सुनो साल खत्म हो गया, इस पूरे साल, साल कब शुरू होता है अकाउंट्स में, कब शुरू होता है साल, अप्रैल में शुरू होता है और खत्म कब होता है, मार्च में। जैसे मान लेते हैं कि एक सिंपल सी बात करता हूं, अप्रैल दो हज़ार तेईस में ये वाला साल शुरू हुआ है जो अभी चल रहा है, और खत्म कब होगा, मार्च दो हज़ार चौबीस में ये वाला साल खत्म होगा। तो तेईस में शुरू हुआ और चौबीस में खत्म होगा। गवर्नमेंट कहेगी चुपचाप इतने दिन काम करो, मेहनत करो, पैसा कमाओ। पैसा कमाने के बाद क्या करना है, अब आपको आईटीआर फाइल करनी है। क्या फाइल करना है, आईटीआर। आईटीआर का अगर मैं फुल फॉर्म बता दूं, इनकम टैक्स रिटर्न। अब आपको क्या फाइल करना है, अपनी आईटीआर फाइल करनी है। आईटीआर में गवर्नमेंट को बताना है कि मैंने पिछले साल कितना कमाया, समझ आया। अच्छा, अब आप कहोगे हमने तो नहीं फाइल किया, तो मैं एक बात बता दूं, अगर किसी की इनकम ढाई लाख से ज्यादा होती है इन ए ईयर, साल में अगर आप ढाई लाख से ज्यादा कमाते हो तो आपको मैंडेटरी है आईटीआर फाइल करना। और एक बात बता दूं, आप सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाले हो आईटीआर से। आईटीआर से एक बार में बहुत पैसे आते हैं, बहुत ज्यादा, जिसको आता हो आईटीआर फाइलिंग। एक नॉर्मल सी बात बता दूं, मान लेते हैं आपने एक आईटीआर फाइलिंग के आप दो हजार रुपए ले रहे हो, ठीक है, एक आईटीआर फाइल करने के, अगर किसी को आईटीआर अपनी फाइल करानी है, आपने बोला दो हजार रुपए, और आपने धीरे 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 ऐसे करके दो सौ लोगों की आईटीआर फाइल कर दी। अब आप बोलोगे भाई दो सौ की क्यों आईटीआर हम कैसे फाइल कर सकते हैं, दो सौ कैसे बना देंगे? मैं बताऊं, चालीस पचास तो आपके अपने घर के आसपास ही मिल जाएंगे ऐसे लोग जिन जो ढाई लाख से ज्यादा कमाते होंगे। उनको आप बताओ कि भाई इतना आईटीआर भरना इतना इंपॉर्टेंट है। आप अंदाजा लगाओ कितने रुपए हो गए, चार लाख रुपए। ये चार लाख रुपए, और ये हर महीने नहीं मिलती, आईटीआर साल में एक बार फाइल करनी होती है। तो हो सकता है कि अगर आपने दो सौ क्लाइंट बना लिए, दो सौ ऐसे लोग जो जानते हैं कि आप आईटीआर फाइल करते हो, और दो सौ तो मेरे ख्याल से चालीस पचास तो आपके दोस्त ही होंगे, तीस चालीस तो दोस्त होते ही हैं सबके, और कभी ना कभी दो लाख से पार जाते हैं, ढाई लाख से पार जाते ही हैं, वो इनकम कमाई कमाते हैं। देखो हर इंसान धीरे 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 कमाना शुरू करता है। आज से चार साल पहले आप नहीं कमा रहे होगे, आज थोड़ा बहुत कमा रहे होगे, आज से चार साल बाद बहुत ज्यादा कमाओगे। तो कहीं ना कहीं आपको अपनी खुद की आईटीआर भी फ्यूचर में फाइल करनी होगी। तो जो सबसे ज्यादा पैसा मिलता है ना वो आईटीआर से मिलता है, एक बार में मिलता है, क्योंकि एक महीना होता है, जैसे मान लेते हैं जुलाई था, तो जुलाई में लास्ट डेट है आईटीआर की, तो सब लोग फटाफट फाइल करवाएंगे। अच्छा दो हजार मत लो ना, एक हजार लो, तब तो दो लाख होता है, हो जाते हैं, आराम से हो जाते हैं। अब आप बोलोगे भाई दो सौ कैसे हो जाएंगे, आराम से हो जाते हैं। मैं जब सीए नहीं था तब से मैं दो सौ से तीन सौ लोगों की आईटीआर हर साल फाइल करता हूँ, तो आप भी कर सकते हो बिल्कुल, और लड़कियां हो तो और भी अच्छी बात है, ठीक है। दूसरी बात कि भाई जब आप जॉब करते हो, जब कहीं ना कहीं जॉब कर रहे हो तो लोग आपसे आईटीआर भरवाते समय डरेंगे नहीं, उनको लगता है कि भाई बंदा वहां उस कंपनी का काम संभाल रहा है तो मेरी आईटीआर तो कर ही सकता है ना, तो इसीलिए लोग आईटीआर आराम से दे देते हैं जब आप कहीं ना कहीं जॉब करते होते हो। तो पहले तो आपका क्या काम करना है, पहले तो स्टेबल होना है, सारी चीजें सीखनी है, उसके बाद जॉब करना है, और जॉब करने के बाद क्लाइंट बनाने हैं, लोगों को बोलना है कि भाई मैं आपकी आईटीआर फाइल कर देता हूँ। आईटीआर तो चलो एक अलग चीज है, मैं आपको समझा रहा था डायरेक्ट टैक्स पर आते हैं दोबारा इस पे। मैंने क्या बोला, मैं काम कर रहा हूँ इस साल, जॉब कर रहा हूँ, मेरे मैंने कितने रुपए कमाए, बारह लाख रुपए कमाए। अब मेरे को अगले साल अगले साल आईटीआर फाइल करनी है, इनकम टैक्स रिटर्न, और आईटीआर में मैंने को गवर्नमेंट को क्या बताना है कि भाई मैंने पिछले साल कितने रुपए कमाए। अब गवर्नमेंट कहती है देखो भाई अगर आप इतने रुपए कमाओगे तो इतना टैक्स, इतने रुपए कमाओगे तो इतना टैक्स। मैं आपको अभी समझा नहीं रहा कि कितना टैक्स, लेकिन मान के चलते हैं कि भाई आपका टैक्स बन रहा है दो लाख रुपए, मान के चलते हैं कि आपका टैक्स कितना बन रहा है, दो लाख रुपए, हो सकता है इससे कम बने, मैं अभी रफली आइडिया दे रहा हूं आपको। मान लेते हैं आपका टैक्स बन रहा है दो लाख रुपए, तो अब आपको आईटीआर में ही एक पेमेंट का, टैक्स पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आप टैक्स पेमेंट करो और दो लाख रुपए गवर्नमेंट के को दे दो, आपके अकाउंट से कटेंगे वो पैसे और गवर्नमेंट के अकाउंट में चले जाएंगे। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, डायरेक्ट टैक्स। इसमें कोई बीच वाला नहीं आता। आपको क्या करना है भाई, आपको अपना अपनी आईटीआर फाइल करनी है, या आप खुद फाइल करो या आप किसी से फाइल करवाओ, और आपके अकाउंट से पेमेंट कट के गवर्नमेंट के अकाउंट में चली जाएगी, आपका जितना भी टैक्स बनता है। ये होता है इनकम टैक्स, समझ आया। इसीलिए आप में से कई लोग सोचते हैं कि भाई हमने तो दिया ही नहीं कभी टैक्स, क्योंकि आपकी इनकम जो है वो ढाई लाख से कम है। और वैसे आपको बता दूं पांच लाख तक अभी जो पिछले साल का जो टैक्स था उसके हिसाब से पांच लाख तक आप अगर आप कमाते हो तो आपको कोई टैक्स नहीं देना, लेकिन आईटीआर भरना है। आईटीआर फाइलिंग जरूरी है, लेकिन आपको टैक्स देने की जरूरत नहीं है। अब आप बोलोगे अभी इनकम टैक्स समझा रहे हो, नहीं अभी मैं इनकम टैक्स नहीं समझा रहा, बस हल्का हल्का आपको आइडिया दे रहा हूं कि क्या होता है इनकम टैक्स। समझ आया कुछ डायरेक्ट? अब आप बोलोगे कि भाई ऐसा कुछ कर दो ताकि याद रहे, तो देखो इधर इनकम टैक्स का मॉडल कैसे होता है। ये मिस्टर अमन है, मान लेते हैं ये कमाता है, पूरे साल कमा रहा है, जब साल खत्म हो जाएगा तो ये अपनी क्या फाइल करेगा, ITR, income tax return, ITR file करेगा। और आईटीआर जब फाइल करेगा तो ये टैक्स कैलकुलेट करेगा कि मेरी जितनी इनकम है उसके हिसाब से मेरे को कितना टैक्स देना चाहिए गवर्नमेंट को, ठीक है। और जितना भी टैक्स होगा वो सीधा क्या करेगा, गवर्नमेंट को जमा करा देगा। तो इसके पैसे गवर्नमेंट के पास डायरेक्टली पहुंच गए ना, इसीलिए इसको बोला जाता है डायरेक्ट टैक्स मॉडल। क्या बोला जाता है, डायरेक्ट टैक्स मॉडल। समझ आ गया मैं क्या कर रहा हूँ? ये फोटो देख के याद आ जाएगी, सबके पास नोट्स मिल गए होंगे तो आपको ये फोटोज देख के याद आ जाएंगे सारे के सारे। समझ आया क्या होता है डायरेक्ट टैक्स? अच्छा, अभी मुझे क्या सीखना है, अभी हमें सीखना है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, GST. इसमें क्या होता है, अभी डायरेक्ट टैक्स समझ आ गया भाई आप डायरेक्टली देते हो, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स यानी GST थोड़ा अलग तरीके से काम करता है। मैं आपको समझाता हूं थोड़ा सा अलग तरीके से। मान लेते हैं कि आप किसी रेस्टोरेंट में गए खाना खाने के लिए, एक सिंपल से रेस्टोरेंट में आपने किसी वैसे को लेके गया, मान लेते हैं आपका कोई दोस्त है या फिर आपका कोई फ्रेंड है, आप उसको लेके गए रेस्टोरेंट में, आज चल के खाना खाते हैं। आपने खाना खाया, दो सौ रुपए का बिल है, जैसे मान लेते हैं उसने ऐसे बोला कि भाई अगर आप दाल लोगे तो सौ रुपए की, और अगर आप नान लोगे तो भी सौ रुपए का, टोटल दो सौ रुपए का आपका हो गया। आप गए, आपने खाया, दो सौ रुपए का बिल हुआ, ठीक है। जब बिल देने वाला आता है तो कैसे देता है, आपको कभी देखा है आपने बिल ध्यान से देखा होगा तो ऐसा होगा, दो सौ रुपए का आपका आइटम है, जो भी आइटम आपने खरीदा, प्लस GST पांच परसेंट अभी मान के चल रहा हूं मैं, पांच परसेंट GST है तो दस रुपए, तो आपको कितने देने हैं, दो सौ दस रुपए। तो आपने खाया, खाना खाया और आपने कितने रुपए उसको पकड़ा दिए, दो सौ दस रुपए। अब उसमें से दुकान वाला अपने पास कितना रखेगा, दो सौ रुपए, क्योंकि उसके सामान का आइटम जो रेट था वो कितना था, दो सौ ही था। तो दस रुपए वो जो ले रखा है आपसे, वो क्या करेगा, ये दुकान वाला गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराएगा। ये दस रुपए वो अपने पास नहीं रख सकता, वो आपसे टैक्स लेता है। आपसे क्या कर रहा है, दो सौ दस रुपए का दो सौ दस, दो सौ का सामान बेचा, दस रुपए आपसे टैक्स लिया, तो आपसे कितना ले लिया उसने, दो सौ दस। दो सौ रुपए अपने पास रखेगा क्योंकि उसका दो सौ रुपए हक है, और दस रुपए वो कहाँ जमा करा देगा, गवर्नमेंट के पास। तो इसीलिए इसको बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। मतलब मेरा टैक्स गया कहाँ पे, गवर्नमेंट के पास, लेकिन क्या डायरेक्टली गया? मैंने पहले दिया दुकानदार को, फिर दुकानदार ने किसको पहुंचाया, गवर्नमेंट को। और इसीलिए आपको पता नहीं चलता कि आपने टैक्स दिया, इसीलिए आपको पता ही नहीं चलता कि आपने टैक्स दिया। आप में से कई लोगों ने मोबाइल खरीदा होगा, आप सबके पास मैं शर्त लगा कह सकता हूं मेरा मोबाइल चोरी हो गया, अच्छा मोबाइल लगा हुआ है, ठीक है। तो आप में से सॉरी, तो आप में से कई लोगों के पास, बल्कि सबके पास अभी इस टाइम पे जेब में मोबाइल होगा, आपने मोबाइल कभी ना कभी खरीदा होगा, ऑर्डर किया होगा। अगर बिल पड़ा है जाके देख लो, अगर बिल पड़ा है जाके देख लो। एक सिंपल सा मैं बता देता हूँ, मान लेते हैं आपका फोन था ग्यारह हजार आठ सौ का, कितने का था, ग्यारह हजार आठ सौ। तो आपका फोन की वैल्यू ऐसे लिखी होगी, फोन होगा दस हजार का और टैक्स होगा अट्ठारह सौ, और आपको मिला होगा कितने रुपए में फोन, ग्यारह हजार आठ सौ। और कभी भी दुकान वाला आपको ऐसा नहीं बताता कि सर दस हजार का फोन है, अठारह सौ का टैक्स है, वो सीधा बोलेगा सर फोन ग्यारह हजार आठ सौ का है, और आप उसको ग्यारह हजार आठ सौ देते हो और वो आपको फोन दे देता है। ऐसा ही होता है। अब आपके दस हजार रुपए तो उसने रख लिए अपने पास और आपके अठारह सौ रुपए गवर्नमेंट के पास जमा करा दिया। समझ आ गया? इसीलिए मैं कहता हूं भाई आपने सुबह शैम्पू तो खरीदा होगा, आपने कुछ तो खरीदा होगा आज सुबह से नहाने के लिए शैम्पू या फिर कुछ भी चीज आपने सुबह से आज तक अभी तक शाम तक खरीदा है, उसमें कहीं ना कहीं आपका टैक्स गवर्नमेंट के पास जा चुका है और आपको पता भी नहीं चला। समझ आ गया? आप कुछ भी खरीदते हो सब पे कहीं ना कहीं टैक्स लगा हुआ है और वो गवर्नमेंट के पास सीधा डिपॉजिट हो जाता है। समझ आ गया? इसीलिए इसको बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। GST क्या है? इनडायरेक्ट टैक्स है। आप हमेशा दुकानदार को देते हो और दुकानदार गवर्नमेंट के पास पहुंचा देता है। एक काम करते हैं, जरा थोड़ा सा पहचान लेते हैं कुछ फोटोज वगैरह देख के, ताकि आपको याद हो जाए। देखो इधर इनडायरेक्ट टैक्स मॉडल GST हम देखते हैं। मान लेते हैं ये लड़के आप हो, ये लड़का जो है ये आप हो, और स्टोर में गए हो आप खरीदने, ये लाला जी, ये लाला जी के पास आप गए और आपने बोला भैया मेरे को एक कपड़ा चाहिए। उसने बोला कोई दिक्कत नहीं है, कपड़ा हजार रुपए का, और उस पर पचास रुपए टैक्स लगा के आपको कितने का दे दिया, एक हजार पचास रुपए। तो आपने लाला जी को कितने दे दिए बताओ, एक हजार पचास रुपए। लाला जी अपने पास कितना रखेंगे, एक हजार रुपए। पचास रुपए कहाँ जमा करा देंगे, मोदी जी को दे देंगे, गवर्नमेंट को जमा करा देंगे। यानी आपके पैसे मोदी जी के पास पहुंच गए, लेकिन डायरेक्टली पहुंचे या इनडायरेक्टली पहुंचे? इनडायरेक्टली, आपका दुकानदार के पास, दुकानदार से गवर्नमेंट के पास। समझ आ गया? इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स। समझ आ गया? तो पहले तो कई बार ये भी दिक्कत आती है आपको, कई लोग ये पूछते हैं कि भाई डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, कोई एक बता दो तो आप समझ जाओगे। आप बताओ ना जरा, कोई बताओ। इनकम टैक्स क्या होता है? डायरेक्ट टैक्स, उसमें हम डायरेक्टली गवर्नमेंट को टैक्स जमा करते हैं, इसीलिए इसको ऐसा बोला गया डायरेक्ट टैक्स। अच्छा, इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है, कोई एक बता दो। GST, जब हम GST कोई सामान खरीदते हैं उसमें हम क्या करते हैं, दुकानदार को देते हैं, दुकानदार हमारा टैक्स कहाँ पहुंचाता है, गवर्नमेंट के पास, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स। समझ आ गया? अच्छा, हमें कौन सा सीखना है, हमें तो दोनों ही सीखना है। मैं आपको ये कोर्स कंप्लीट होने तक दोनों चीजें सिखाऊंगा, GST भी सिखाऊंगा और इनकम टैक्स भी सिखाऊंगा। समझ आ गया? लेकिन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जॉब करते समय वो है GST, तो इसीलिए पहले हम GST सीखेंगे, इनकम टैक्स को हम बाद में सीखेंगे। ठीक है, तो अभी आज शुरू करते हैं GST. और GST की फुल फॉर्म कोई बताएगा मेरे को? आप बोल रहे हो GST का मतलब होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, तो गुड्स क्या होता है और सर्विस क्या होती है बताओ। पहले तो नाम से क्या लग रहा है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, मतलब अगर मैं गुड्स बेच रहा हूं उस पर भी टैक्स देना है, और अगर मैं सर्विस बेच रहा हूं उस पर भी टैक्स देना है। तो पहले तो ये पता होना चाहिए भाई गुड्स क्या होता है, और दूसरी चीज ये पता होनी चाहिए सर्विस क्या होती है। बताओ जरा गुड्स क्या होता है, सर्विस क्या होती है, बताओ भाई। फोटो देख के तो बता दो यार। गुड्स मतलब कोई भी सामान। अगर सिंपल वर्ड में बोलूं तो GST में एग्जैक्ट जो मीनिंग है ना सबसे लास्ट में मैंने लिख रखी है, अगर आप देखोगे हमारे नोट्स के सबसे लास्ट में, तो ये सबसे लास्ट में ही मैं आपको बताऊंगा, एक बार ये ओपन हो जाए तो सबसे लास्ट में मैंने गुड्स की एग्जैक्ट मीनिंग रख रखी है, लिख रखी है, सर्विस की एग्जैक्ट मीनिंग लिख रखी है, बट अभी मैं वहां पे नहीं जा रहा, अभी तो मुझे आपको बेसिक ही समझाना है। लास्ट में पहुंचेंगे वहां पे, कल तक पहुंच जाएंगे हम वहां पे, या मैक्सिमम परसों तक पहुंच जाएंगे, उससे लेट नहीं पहुंचेंगे। तो देखो GST की बात कर रहा था मैं, GST किस पे लगता है, गुड्स पे और सर्विस पे। यानी अगर आप गुड्स बेच रहे हो तो भी GST देना है, अगर आप सर्विस बेच रहे हो तो भी GST देना है। तो गुड्स का जरा बताओ, गुड्स क्या होता है? आप बोलो सिंपल, अगर मैं सिंपल वर्ड में बोलूं, कोई भी सामान दिख रहा है जो, जैसे कि मोबाइल दिख रहा है, सामान है, ये गुड्स है, टीवी क्या है, गुड्स है, चेयर क्या है, गुड्स है, और ऐसे ही बहुत सारी चीजें इस रूम में दिख रही है, जैसे एसी गुड्स है, पोडियम गुड्स है, ये कैमरा गुड्स है, ये सारी चीजें क्या है, गुड्स। अच्छा, सर्विस क्या होती है?
जो जो अभी मैं आपको दे रहा हूं, मैं आप आए तो मैंने बोला दस रुपए का पेन खरीद लो प्लीज, ऐसा कुछ बोला मैंने आपसे? नहीं ना। तो मैं आपको क्या दे रहा हूँ, कोई गुड्स दे रहा हूँ? नहीं, मैं आपको क्या दे रहा हूँ, सर्विस। तो मैं आपको यहाँ पढ़ा रहा हूँ तो मैं आपको सर्विस दे रहा हूँ। अच्छा, कभी जब आप जाते हो टैक्सी वाले के पास, आप कभी जैसे मान लेते हैं आपको दिल्ली जाना है, तुगलकाबाद जाना है, आपने टैक्सी वाले को बोला भैया आ, मेरे को बिठा के छोड़ दो वहां तक, तो टैक्सी वाला आपको बिठाता है और तुगलकाबाद में उतार देता है और बोलता है कि भैया वो तुगलकाबाद में उतारते ही बोलता है तीन सौ रुपए हो गए, तो आप उसको तीन सौ रुपए निकाल के देते हो। फिर आप क्या बोलते हो, कुछ लिया तो है ही नहीं, रुक जा हैंडल तोड़ लो तुम, ऐसे करोगे आप? टैक्सी का कुछ निकाल लोगे? नहीं ना भाई, आपने उससे क्या लिया है, सर्विस ली है। उसने आपको वहां यहां बिठाया और वहां पे उतार दिया, तो उसने आपको क्या दी है, सर्विस। समझ आ गया? सेम इसी तरह जब आप झूला झूलने वाले पे जाते हो, झूला झूलते हो, वो आपको बिठाता बोलता है एक चक्कर का सौ रुपए लेगा, फिर आप बोलते हो दे देंगे कोई दिक्कत नहीं है, वो बिठाया ऐसे ऐसे घुमाया तीन चार चक्कर, फिर आपको उतारा, बोला सौ रुपए दो। अब आपने क्या खरीदा उससे? कोई गुड्स नहीं खरीदा, बल्कि आपने क्या लिया उससे, सर्विस। समझ आ गया? तो गुड्स क्या होता है, सर्विस क्या होती है। अगर आप किसी को गुड्स बेच रहे हो तो भी GST देना पड़ेगा, अगर आप किसी को सर्विस बेच रहे हो तो भी GST देना पड़ेगा। समझ आया? अब डिटेल में तो और आगे बात करेंगे कि गुड्स क्या होता है, एग्जैक्ट कैसे पहचानोगे आप कि क्या होता है गुड्स और क्या होता है सर्विस, वो एग्जैक्ट हम आगे देखेंगे। लेकिन पहले थोड़ा सा और समझा देता हूं आपको। सीजीएसटी क्या होता है, एसजीएसटी क्या होता है और आईजीएसटी क्या होता है। आप में से अगर किसी को पहले से कुछ पता है तो बता दो,
सीजीएसटी भी जो सेंटर में लगता है।
ठीक है। और जो स्टेट में लगता है, ठीक है।
स्टेट में
और बताओ आईजीएसटी क्या होता है? हाँ
स्टेट या सेंटर से बाहर लगती है जो GST.
चलो, आप में से लगभग सबको ही पता है और कई लोगों को नहीं भी पता, तो मैं तो जीरो से ही बताऊंगा। तो हम समझते हैं पहले कि भाई क्या होता है सीजीएसटी, क्या होता है एसजीएसटी और क्या होता है आईजीएसटी। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ, पूरे इंडिया में, ध्यान से सुनना, पूरे इंडिया में हर आइटम पे कोई रेट, GST का रेट फिक्स कर दिया गया है। जैसे एक सिंपल सी बात करूं, मान लेते हैं एक मोबाइल है, तो मोबाइल पे गवर्नमेंट ने बोल दिया अट्ठारह परसेंट टैक्स लगेगा, तो आप पूरे इंडिया में कहीं पे भी मोबाइल बेचो, जितने रुपए का बेचोगे उस पर अठारह परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। समझ आ गया? सेम इसी तरह अगर गवर्नमेंट ने किसी भी चीज पे, जैसे जूते पे मान लेते हैं गवर्नमेंट ने, देखो एक बात मैं बता दूं, मैं जो भी रेट्स बोल रहा हूं मैं ऐसे ही बोल दे रहा हूं, कि यहाँ बोलो कि भाई नहीं बारह नहीं है पंद्रह है अठारह है, ऐसा कुछ नहीं। तो मान लेते हैं जूते पे गवर्नमेंट ने बोल दिया पूरे इंडिया में कहीं भी जूते बेचो बारह परसेंट टैक्स लगाओ, तो आप पूरे इंडिया में कहीं पे भी सामान बेचोगे कितना टैक्स लगाओगे? बारह परसेंट। तो GST के कुछ रेट्स होते हैं जो मैंने यहाँ लिख रखे हैं, कुछ आइटम पे जीरो परसेंट टैक्स लगता है। अब आप बोलोगे जीरो भी लगता है, हाँ भाई गवर्नमेंट चाहती है कुछ चीजों के रेट्स ना बढ़े, तो वहां पे क्या टैक्स लगा दिया, जीरो। वैसे ही कुछ चीजों पे तीन परसेंट लगता है, कुछ पे पांच लगता है, कुछ पे बारह लगता है, कुछ पे अठारह लगता है, कुछ पे अट्ठाईस लगता है, और भी रेट्स होते हैं, बट अभी मैं इसके बारे में बात नहीं कर रहा। बस आप ये समझ लो कि पूरे इंडिया में आप कोई भी सामान खरीदोगे तो जो बेचने वाला होगा वो आपसे टैक्स लेगा। टैक्स कितना लेगा वो हो सकता है तीन परसेंट ले, हो सकता है पांच परसेंट ले, हो सकता है बारह परसेंट ले, हो सकता है अठारह परसेंट, हो सकता है अट्ठाईस परसेंट। अब आप बोलोगे हमें कैसे पता चलेगा कितना लेगा, तो देखो गवर्नमेंट ने पहले से ही फिक्स कर रखा है, इस आइटम पे इतना होगा, इस आइटम पे इतना होगा, तो नॉर्मली आपको पता होगा। अट्ठाईस परसेंट लग्जरी आइटम पे लेते हैं लगभग, लग्जरी आइटम जो भी आप लग्जरी, जैसे एसी, एसी आप कह रहे हो लग्जरी आइटम है, ये जो टीवी है बड़ी सी दिख रही है आपको पैंसठ इंच की, पैंसठ इंच पे अट्ठाईस परसेंट ले लेते हैं, क्योंकि गरीब आदमी पैंसठ इंच की टीवी देखेगा, वो कितनी देखेगा भाई, बत्तीस इंच की दे दो, अट्ठाईस इंच की दे दो, और भी जो भी कम होता है। तो सुन लो, GST के कुछ रेट्स गवर्नमेंट ने बोल दिए हैं कि इंडिया में जब भी कोई सामान बेचोगे या कोई सर्विस दोगे तो उस पर इतना कुछ टैक्स देना पड़ेगा। समझ आ गया? चलो अब एक बात बताओ, टैक्स देना तो पड़ेगा, लेकिन इंडिया में कितनी गवर्नमेंट है बताओ? आप बोलोगे ये रहा इंडिया, और एक तो ऐसी गवर्नमेंट है जो पूरे इंडिया को चला रही है, जिसे आप बोलते हो सेंट्रल गवर्नमेंट, जो पूरे इंडिया को चला रही है, पूरे इंडिया को जो चला रही है। अभी कोई बता सकता है कौन है सेंट्रल गवर्नमेंट? बोलो बोलो। बीजेपी है ना इस टाइम पे सेंट्रल गवर्नमेंट। बीजेपी में भी कौन? मोदी जी, मोदी सरकार, ठीक है। तो अभी अधिकतर लोग क्या मोदी जी के नाम से ही जानते हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट कौन है बताओ? मोदी जी समझ लो, ठीक है। अच्छा, इसके बाद कुछ स्टेट गवर्नमेंट भी होती है क्या? एक पूरी एक सरकार पूरा इंडिया चला पाएगी? तो इंडिया को जगह जगह अलग अलग स्टेट में बांटे गए, छोटे छोटे स्टेट, जैसे यूपी एक स्टेट हो गया, राजस्थान एक स्टेट हो गया, हरियाणा एक स्टेट हो गया, कुछ यूनियन टेरिटरी भी है, पता है ना सबको, यूटी पता है ना ये बात? नहीं पता? टोटल 28 स्टेट है इंडिया में, उनतीस नहीं अट्ठाईस ही है यार। देखो भाई 28 या उनतीस स्टेट है, वो भाई कह रहा है कि उनतीस स्टेट है, तो मैं क्या, मुझे एग्जैक्ट गिनती याद नहीं है, तो आप देख लेना एक बार, 28 या उनतीस स्टेट हैं और सात या आठ यूनियन टेरिटरी होंगे फिर, क्योंकि अगर कम हो गए तो, तो सात आठ यूनियन टेरिटरी है। अब यूनियन टेरिटरी क्या होती है अभी बाद में बात करेंगे, अभी आप सिर्फ स्टेट को समझो। जगह जगह पे छोटे छोटे स्टेट बना दिए गए हैं, जैसे कि हिमाचल एक स्टेट है, पंजाब एक स्टेट है, हरियाणा एक स्टेट है, राजस्थान एक स्टेट है, और हर स्टेट की अपनी एक गवर्नमेंट होगी, जिसे आप बोलते हो सीएम चुनते हो ना आप, सेंटर क्या बोलते हैं बताओ, चीफ मिनिस्टर। तो हर एक स्टेट के एक एक होंगे, मंत्री होंगे, चीफ मिनिस्टर जिसे बोलते हैं, वो अपना अपना स्टेट संभालेंगे, उसे बोला जाता है स्टेट गवर्नमेंट। जो अपने स्टेट को चला रही है उसे क्या बोला जाता है, स्टेट गवर्नमेंट, और जो पूरे इंडिया को चला रही है उसे क्या बोला जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। तो पूरे इंडिया में दो तरह की गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। अच्छा बताओ पैसे किसको चाहिए देश चलाने के लिए, पैसे किसको चाहिए? अच्छा स्टेट गवर्नमेंट को पैसे नहीं चाहिए। आपने एचबीएससी सुना है? एचबीएससी, एचबीएससी का मतलब क्या होता है? Haryana board of school education, यानी जितने स्कूल एचबीएससी के अंदर में है वो हरियाणा गवर्नमेंट चला रही होगी, तो वो स्टेट गवर्नमेंट चला रही है। अच्छा आपने सीबीएसई सुना है, यानी central board of school education, यानी जितने भी सीबीएसई वाले स्कूल होंगे वो कौन चला रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। अच्छा इसी तरह जो छोटे छोटे जैसे बीके हॉस्पिटल यहाँ खुला हुआ है फरीदाबाद में, तो वो कौन चला रहा होगा बताओ? स्टेट गवर्नमेंट, हरियाणा गवर्नमेंट यहाँ की। अच्छा, जो बड़े बड़े हॉस्पिटल है जैसे एम्स हो गए, वो कौन चला रहा होगा? सेंट्रल गवर्नमेंट। समझ आ रहा है? अच्छा, जो मान लेते हैं मेरे घर के बाहर गड्ढा खुद गया, कुछ हो गया, अब मेरे को उसको उस पर रोड बनवाना है, तो कौन बनवाएगा, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट? नॉर्मली आप ये समझो कि स्टेट गवर्नमेंट का काम होता है उस पर्टिकुलर स्टेट का सारा काम करना, और सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या काम क्या होता है, पूरे इंडिया का काम वो देख रही है। अच्छा, किसको पैसे चाहिए? दोनों को पैसे चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी और स्टेट गवर्नमेंट को भी। कोई बताएगा, अंदाजा लगाओ ज्यादा पैसा किसको चाहिए? नॉर्मल सी बात है, सेंट्रल गवर्नमेंट को ज्यादा पैसा चाहिए। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, ध्यान से सुनो, बनाया ऐसा गया कि भाई इंडिया में दो तरह की गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। तो आप जो भी टैक्स लोगे, जो भी टैक्स लोगे उसको आधा आधा बांट देना दोनों, आधा सेंट्रल गवर्नमेंट को दे देना और आधा स्टेट गवर्नमेंट को दे देना। आप बोलोगे बात समझ नहीं आई, सही से समझाओ। चलो एक एग्जांपल लेते हैं। मान लेते हैं कि मैं मोबाइल का सेलर हूं, मैं मोबाइल बेचता हूं। अब मैं मोबाइल बेचता हूं तो मैंने एक मोबाइल बनाया, मतलब बनाया नहीं, दस हजार रुपए का बेच रहा हूं। अब दस हजार का मोबाइल बेच रहा हूं, मान लेते हैं आप में से कोई आया, मैं भी हरियाणा में रहता हूँ, ध्यान से सुनना, मैं भी हरियाणा में रहता हूँ और आप भी कहाँ रहते हो? हरियाणा में। सेलर भी हरियाणा का है और बायर भी कहाँ का है? हरियाणा का है। अब जैसे ही गवर्नमेंट ने क्या बोल रखा है, आप मोबाइल कभी भी बेचना अठारह परसेंट टैक्स लेना, तो मुझे कितना टैक्स लेना है? अठारह परसेंट। इतना मुझे समझ आ गया, अठारह परसेंट टैक्स लेना है। टैक्स लेने के बाद कौन सी गवर्नमेंट को मैं दूंगा बताओ जरा? गवर्नमेंट कहती है भाई दोनों को दो, आधा पैसा दे दो सेंट्रल गवर्नमेंट को और आधा पैसा दे दो स्टेट गवर्नमेंट को। अच्छा, कौन सी स्टेट को? हरियाणा स्टेट को। यानी अगर मैं सिंपल ऐसे आपको समझाने के लिए आसानी आसान लैंग्वेज में बोलूं तो हरियाणा मतलब मैं बोल दूं खट्टर जी। अभी इस टाइम पे हरियाणा को कौन चला रहा है? खट्टर जी। और सेंट्रल गवर्नमेंट कौन चला रहा है? मोदी जी। तो मैं जब मोदी जी बोलूंगा तो आप समझ जाना सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं, और जब खट्टर जी बोलूंगा तो आप क्या समझ जाना, स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं। समझ आ गया? तो अब मान लेते हैं जैसे ही मैं बेच रहा हूं और मुझे अठारह परसेंट टैक्स लेना है, दो लोग आ जाएंगे मेरे पास टैक्स मांगने के लिए। एक तो मोदी जी कहेंगे भाई मुझे टैक्स दे दो, कितना? अठारह का आधा दे दो, नौ परसेंट, जिसे आप बोलोगे सीजीएसटी। क्या बोलोगे? सीजीएसटी। सीजीएसटी की फुल फॉर्म सेंट्रल GST. जो आपको टैक्स देना पड़ेगा वो क्या देना पड़ेगा? सीजीएसटी यानी सेंट्रल GST. कितना देना पड़ेगा? नौ परसेंट। अठारह परसेंट का टैक्स था ना, इस मोबाइल पे टैक्स जो था अठारह था, अगर मोबाइल पे बारह होता तो फिर कितना देता सेंट्रल गवर्नमेंट को? छह परसेंट। अगर मोबाइल पे पांच परसेंट मान लेते हैं टैक्स होता तो ढाई परसेंट मुझे सेंट्रल गवर्नमेंट को देना पड़ता और ढाई परसेंट मुझे स्टेट गवर्नमेंट को देना पड़ता। समझ आ गया? अच्छा, सीजीएसटी मतलब सेंट्रल GST, और दूसरा क्या लगाना पड़े, पड़ेगा मुझे? एसजीएसटी मतलब स्टेट GST. समझ आ गया? कितना? नौ सौ और नौ सौ। तो सामने वाले से मैं ग्यारह हजार आठ सौ रुपए लूंगा। समझ आ गया? मैं दुकान ग्राहक को जिसको भी मैं फोन बेचूंगा कितना लूंगा? ग्यारह हजार आठ सौ। इसमें से मैं अपने पास कितना रखूंगा? दस हजार। और नौ सौ कहां दे दूंगा? सेंट्रल गवर्नमेंट को यानी कि मोदी जी को, और नौ सौ कहां दे दूंगा? खट्टर जी को। क्या ये बात समझ आई? ये पॉइंट क्लियर हुआ? पक्का ये समझ आया? ठीक है, अब ध्यान से सुनो, मान लेते हैं मैं बेचने वाला, मैं हूं हरियाणा का और मेरे पास जो मोबाइल खरीदने आया वो आया दिल्ली से, मैं मान लेते हैं ज्यादा पॉपुलर हो गया, दिल्ली से आया बंदा और बोल रहा है भाई मोबाइल दे दो। मोबाइल कितने का है? दस हजार का। भाई टैक्स कितना लेना है? अठारह परसेंट। अब बताओ जो अठारह परसेंट लूंगा किस किस को देना पड़ेगा? आप बोलोगे सेंट्रल गवर्नमेंट को आधा दे दो और आधा स्टेट गवर्नमेंट को। सेंट्रल गवर्नमेंट को तो चलो आधा दे दूंगा, लेकिन कौन सी स्टेट गवर्नमेंट को दूं आधा? हरियाणा वाले को कि दिल्ली वाले को? भाई हरियाणा से खट्टर जी भी तो आ जाएंगे, बोलेंगे भाई मेरे यहां से माल बिका है मुझे टैक्स चाहिए। और दिल्ली से केजरीवाल जी आ जाएंगे, बोलेंगे सबूत दिखाओ, सॉरी केजरीवाल जी आ जाएंगे, बोलेंगे मुझे भी तो टैक्स चाहिए। भाई हर-, हरियाणा गवर्नमेंट को भी टैक्स चाहिए और दिल्ली गवर्नमेंट को भी टैक्स चाहिए। ऐसे केस में क्या करोगे आप बताओ, किसको दें हम? ऐसे केस में गवर्नमेंट ने बोला भाई ऐसे में तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, तीन तीन स्टेट आ जाएगी, एक तीन स्टेट नहीं दो स्टेट आ जाएगा, एक हरियाणा गवर्नमेंट को भी पैसा चाहिए, दिल्ली गवर्नमेंट को भी पैसा चाहिए और मोदी जी को भी पैसा चाहिए। ऐसे केस में आप एक काम करो, आईजीएसटी लगा दो। क्या लगा दो? आईजीएसटी, क्योंकि आप दो गवर्नमेंट को कैसे स्टेट, दो स्टेट गवर्नमेंट को पैसा नहीं बांट सकते आप, तो क्या करो, बिल कैसे बनाओ, आप बिल बनाओ दस हजार रुपए का मोबाइल और लगाओ क्या, आईजीएसटी अठारह परसेंट, पूरा अठारह। आईजीएसटी का मतलब होता है इंटीग्रेटेड GST. सीजीएसटी का क्या बताया था? सेंट्रल GST. एसजीएसटी का क्या बताया था? स्टेट GST. और अभी मैंने आपको क्या बताया, आईजीएसटी का मतलब इंटीग्रेटेड GST. इंटीग्रेटेड मतलब इकट्ठा किया हुआ सारा, सीजीएसटी एसजीएसटी सारा जोड़ जाड़ के एक बार में आप कितना दे दो, अठारह परसेंट, और लगा दो कितना, अठारह सौ रुपए। तो सामने वाले से ले लो ग्यारह हजार आठ सौ। अब आप बोलोगे ये अठारह सौ किसको दिया जाएगा? आप ये सारा का सारा किसको दे दोगे? मोदी जी को। जो आईजीएसटी होता है सारा का सारा किसको बांट दिया जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट को। सेंट्रल गवर्नमेंट बांट देगी, जितना हरियाणा गवर्नमेंट को देना होगा, जितना दिल्ली को देना होगा, वो सेंट्रल गवर्नमेंट बांटेगी, आपका कोई काम नहीं है। आपको क्या करना है, सिंपल वर्ड में, अगर आप अपने ही स्टेट में बेचो तो क्या लगाना है, सीजीएसटी और एसजीएसटी। अगर आप अपने स्टेट से बाहर बेचोगे तो क्या लगाना है, आईजीएसटी, क्योंकि बाहर बेचने पे तीन तीन गवर्नमेंट आ जाती है, तो आप तीनों गवर्नमेंट को बांट नहीं सकते, तो बेटर है कि आप क्या दे दो, आईजीएसटी, और सीधा आप सेंट्रल गवर्नमेंट को पैसा जमा करा दो। सेंट्रल गवर्नमेंट बांटेगी कि, किसको कितना देना है, कितना मोदी जी को, खट्टर जी को देना है, कितना केजरीवाल जी को देना है, देना है। लेकिन मैं एक बात बता दूं, आपके जस्ट नॉलेज के लिए, आपके काम की चीज नहीं है, जस्ट आपकी नॉलेज के लिए, जिस जगह पे जो आइटम कंज्यूम होता है, यूज होता है जिस जगह पे, वहां वाली गवर्नमेंट को टैक्स मिलता है। कहां पे यूज हो रहा है ये वाला फोन? दिल्ली में, क्योंकि आप तो हरियाणा से आपने भेज दिया, तो यूज कंज्यूम कहां होगा? दिल्ली में। तो दिल्ली वाली गवर्नमेंट को आधा टैक्स दे देंगे मोदी जी, समझ आ गया। लेकिन आपके काम का नहीं है, आपके काम को आपको सिंपल सिर्फ दो बात याद रखनी है। क्या, अगर मैं अपने स्टेट में बेचूंगा तो मुझे क्या लगाना है, सीजीएसटी और एसजीएसटी। अगर मैं अपने स्टेट के बाहर बेचूंगा तो मुझे क्या लगाना है? आईजीएसटी। इतनी बात तो क्लियर हो गई होगी, ठीक है। सीजीएसटी एसजीएसटी लगेगा तो जो भी टैक्स होगा उसका आधा आधा हो जाएगा, यानी कि अगर जैसे पांच परसेंट वाला आइटम होगा तो ढाई सीजीएसटी लगेगा और ढाई एसजीएसटी। बारह वाला होगा तो आधा आधा मतलब छह छह, अठारह वाला होगा तो नौ नौ, और अगर अट्ठाईस वाला होगा तो चौदह परसेंट और चौदह परसेंट। समझ आ गया ये बात, ये पॉइंट क्लियर है। लेकिन अगर आप किसी और स्टेट में बेचोगे तो सिर्फ क्या लगेगा? आईजीएसटी, और एक बार में पूरा टैक्स दे दोगे। जैसे अठारह परसेंट है तो पूरा अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट है तो पूरा अट्ठाईस परसेंट। समझ आया या कोई दिक्कत हो रही? बोलो भाई। चलो मैं इसी चीज को मैं लिख के भी दिखा देता हूँ। ये मैंने फोटो बना दी है ताकि आपके लिए पहचानने में आसानी हो। एक बार एक बार इसको ठीक से समझ लेते हैं। ये सेलर है, ये भी यूपी का है, और ये बायर है, ये भी यूपी का, यानी बेचने वाला भी यूपी का, खरीदने वाला भी यूपी, यूपी का। इसे बोला क्या जाता है? लोकल सप्लाई। सेम स्टेट है ना दोनों, जब अगर दोनों सेम स्टेट होता है तो उसे क्या बोला जाता है? लोकल सप्लाई। याद रखना ये वर्ड, याद रखना, आगे चल के आपको काम आएगा। जब मैं सेम स्टेट में बेचूंगा तो मैं क्या बोल दूंगा? इसे लोकल बेचा है, लोकल सप्लाई। समझ आ गया? Local supply. और अगर आपकी सेल लोकल सप्लाई है तो कौन सा टैक्स देना है आपको? सीजीएसटी और एसजीएसटी। क्योंकि देखो टैक्स लेने कौन कौन सी गवर्नमेंट आएगी, एक मोदी जी आएंगे और एक कौन आएगा? State government. आपकी स्टेट आपकी स्टेट गवर्नमेंट कौन सी है? यूपी में हो तो योगी जी होंगे। समझ आ गया? तो योगी जी को और मोदी जी को आपको पैसा देना है तो नौ परसेंट सीजीएसटी दे दो और नौ परसेंट एसजीएसटी दे दो अगर टैक्स रेट है अठारह परसेंट। समझ आ गया? और अगर टैक्स रेट होता अट्ठाईस तो चौदह चौदह परसेंट दे देते। क्लियर है ये पॉइंट मैं क्या कह रहा हूं? चलो अब आगे बात करते हैं। अगर यही सप्लाई होती सेंट्रल सप्लाई, सेंट्रल सप्लाई समझ रहे हो? सेंट्रल सप्लाई क्या? आप यूपी के हो, आपने बेच दिया किसी और स्टेट में, किसी और स्टेट में, अभी मैं मान के चल रहा हूं दिल्ली, वैसे दिल्ली स्टेट नहीं है, यूनियन टेरिटरी है, लेकिन आगे चल के डिस्कशन करेंगे यूनियन टेरिटरी क्या होता है, स्टेट क्या होता है। अभी आप स्टेट की तरह सब चीज को समझो, ठीक है। तो आप कहाँ के हो? यूपी के, और आपने बेच दिया दिल्ली में। अच्छा कितनी गवर्नमेंट आ जाएगी पैसा मांगने? देखो मोदी जी तो हर जगह आएंगे क्योंकि वो सेंट्रल गवर्नमेंट चला रहे हैं, पूरे देश में पैसा उनको खर्च करना, ज्यादा पैसा चाहिए। आप कहीं पे भी बेचो मोदी जी तो आएंगे, साथ में यूपी वाले सर भी आएंगे यानी हमारे योगी जी, और साथ में दिल्ली वाले भी आएंगे केजरीवाल जी भी। तीनों को पैसा नहीं दे सकते, ऐसे केस में आपको क्या देना है? आईजीएसटी। सीधा आप क्या पे कर दो? आईजीएसटी। अच्छा आईजीएसटी किसके पास जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। जब आप आईजीएसटी जमा करते हो तो वो किसके पास चला जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट डिवाइड करेगी कि किसको कितना देना है, वो आपकी हेडेक नहीं है। हालांकि मैंने आपको थोड़ा सा समझा दिया कि किसको दिया जाता है, जहां पे कंज्यूम हुआ है सामान। तो कहां कंज्यूम हुआ था इस केस में? दिल्ली गवर्नमेंट के पास। तो आधा हिस्सा जो नौ परसेंट बनता है वो नौ परसेंट दिल्ली गवर्नमेंट को दे देगी ये सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। लेकिन आपका काम क्या है? आपका कोई काम नहीं है, आपको सीधा क्या लगाना है? आईजीएसटी, और सेंट्रल गवर्नमेंट को जितना टैक्स होता है जमा कर देना है। समझ आ गया? ये पॉइंट क्लियर है? अच्छा एक दो चीज और बतानी है मुझे।
आपसे पूछ लूं, अभी मैंने आपको दो तरह की सेल बताई, या तो आप अपने स्टेट में बेचोगे या तो आप अपने स्टेट के बाहर बेचोगे। जब आप अपने स्टेट में बेचोगे तो क्या बोला जाएगा उसे? Local supply. लेकिन क्या लोकल सप्लाई यही वर्ड गवर्नमेंट यूज करती है? नहीं, गवर्नमेंट कोई और वर्ड यूज करती है, टेक्निकल वर्ड, वो आपको याद रखना है। अगर आप सेम स्टेट में बेचोगे, ध्यान से सुनो, अगर आप सेम स्टेट में बेचोगे तो उसे बोलते हैं इंट्रा स्टेट सप्लाई। क्या बोला जाता है? इंट्रा स्टेट सप्लाई, या फिर मैं इसे बोल सकता हूं लोकल सप्लाई। समझ आ गया? लोकल सप्लाई हम बोलते हैं अपनी लैंग्वेज में ताकि आसान हो जाए, लेकिन जो गवर्नमेंट वर्ड यूज करती है टेक्निकल वर्ड, वो क्या वर्ड है? इंट्रा स्टेट सप्लाई। ये आपको याद रखना पड़ेगा। इंट्रा का मतलब होता है सेम, तो सेम स्टेट में सप्लाई किया। दूसरा, अगर आपने अदर स्टेट में सप्लाई किया, अदर स्टेट में यानी अपने स्टेट से बाहर बेचा है, तो आप इसे बोलोगे इंटर स्टेट सप्लाई, या फिर अभी मैंने क्या बताया था, सेंट्रल सप्लाई। याद आ रहा है? Central supply. जब आप अपने स्टेट से बाहर बेचते हो, जैसे मैं हरियाणा का हूं, हरियाणा के बाहर कहीं पे भी बेचूं तो उसको क्या बोला जाएगा? सेंट्रल सप्लाई, यानी IGST, sorry inter state supply. अब मैं, मेरे को भी सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इसी चीज में आती थी कि इंटर और इंट्रा में मैं भूल जाता था कि यार इंटर का मतलब क्या होता है, इंट्रा का मतलब क्या होता है। याद रहता था कि भाई इंटर क्या है, इंट्रा क्या है, ये नहीं याद रहता था कि इंट्रा का मतलब क्या होता है, इंटर का मतलब क्या होता है। तो इसको याद रखने के लिए एक सिंपल सा मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ। कभी आपने चुगली की है? चुगली, अरे जब किसी की शादी होती है तो आप जाके बोलते नहीं ऐसे इंटरकास्ट मैरिज कर रखा है वो, धर्म भ्रष्ट हो गया उसका, ऐसा बोलते हो कि नहीं? वैसे तो आजकल कॉमन है, सबके सब करते हैं इंटरकास्ट मैरिज, कोई बड़ी बात नहीं है। बट आपने ये वर्ड सुना होगा intercaste marriage. Intercaste marriage का मतलब क्या होता है? अलग कास्ट में किया। तो इंटर स्टेट का मतलब क्या होगा? अलग स्टेट में बेचा। समझ आ गया? तो इस तरीके से याद रखना, इंटरकास्ट मैरिज जैसे भाई अलग जगह पे शादी किया, वैसे इंटर स्टेट का मतलब अलग स्टेट में बेचा। और इंटर स्टेट में जब भी आप बेचोगे तो क्या लगेगा बताओ जरा? आईजीएसटी फुल रेट से। फुल रेट से का क्या मतलब है भाई? अगर 18% है तो पूरा 18 आईजीएसटी लग जाएगा, 12 है तो पूरा 12 आईजीएसटी लग जाएगा। और दूसरा क्या होता है, अब जब इंटर याद हो गया तो इंटर अपने आप याद रहेगा आपको। इंट्रा क्या होगा भाई, दूसरे स्टेट में बेचा है तो क्या हो जाएगा आपका, सॉरी सेम स्टेट में बेचा है तो क्या हो जाएगा आपका, इंट्रा स्टेट सप्लाई। समझ आ गया? जिसे आप सिंपल वर्ड में क्या बोलोगे, लोकल सप्लाई। और इसमें क्या लगेगा, सीजीएसटी और एसजीएसटी, और दोनों हाफ हाफ लगेगा, हाफ सीजीएसटी लगेगा, हाफ एसजीएसटी। यानी अगर किसी आइटम पे 18% टैक्स है तो 9% सीजीएसटी लगेगा और 9% एसजीएसटी लगेगा। और मैंने फिगर में ये दे दिया है ताकि आपको याद कभी करना हो तो याद कर, देख के याद आ सकता है आपको। जैसे ये इंट्रा स्टेट सप्लाई, ये लोकल सप्लाई को मैंने लिख रखा है, लोकल सप्लाई को इंट्रा स्टेट, और सेंट्रल सप्लाई को क्या लिख रखा है, इंटर स्टेट। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो। अभी तक क्या क्या चीजें आपको समझ आ गई हैं पूछ सकते हो आप, अगर अभी कोई डाउट है। लगभग हमने एक घंटे की क्लास ले ली है, आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। बोलो, मैं वेट कर रहा हूं, मैं पांच मिनट बाद नया टॉपिक स्टार्ट करूंगा। आप पहले बताओ मुझे कुछ पूछना है।
बोलो भाई।
एक क्वेश्चन है सर, पता नहीं रिलेटिव है कि नहीं, आप बता दें।
हाँ जी, कोई बात नहीं, पूछे।
जैसे हम कोई भी व्हीकल खरीदते तो एक्स शोरूम कीमत उसकी हर स्टेट में अलग है।
ठीक है,
मैं हरियाणा का हूँ, मुझे दिल्ली में एक्स शोरूम कीमत का मिला, मैंने हरियाणा की आईडी से दिल्ली से खरीद लिया, तो एक तो मेरा आईजीएसटी लग गया, पर ये एक्स शोरूम कीमत में कोई आता है?
ठीक है, ठीक है। देखो मैं आपको बता देता हूँ, सिर्फ यही टैक्स नहीं होता। जैसे आपने, आपने सुना होगा GST आने से पहले बहुत सारे टैक्स होते थे, बहुत सारे, हजार तरह के टैक्स होते थे, वैट होता था, अगर आपने सुना होगा। धीरे धीरे मैं वो सारी चीजें कवर करूंगा, धीरे धीरे सारी चीजें बताऊंगा, एक एक साथ तो सारी चीजें नहीं आ सकती, बट GST आने से पहले बहुत सारे टैक्स होते थे। और GST जब आया था तो इंडिया ने एक वो किया था, GST को बोला था one tax one nation one tax. सुना था आपने कि भाई एक इंडिया है तो एक ही टैक्स होना चाहिए ना, दस तरह के टैक्स क्यों ले रहे हो आप? सी आ, हर गवर्नमेंट का, मतलब जैसे हरियाणा गवर्नमेंट का सेल टैक्स का अलग रूल होता था, दिल्ली गवर्नमेंट का सेल टैक्स का अलग रूल होता था, टैक्स भी अलग अलग लेते थे। इसलिए बहुत सारे, अब, अभी आप अगर पेट्रोल लेने जाओ तो आपने देखा होगा दिल्ली में पेट्रोल अलग रेट का मिलता है और हरियाणा में पेट्रोल अलग रेट का मिलता है। रीजन क्या है कि हर गवर्नमेंट, अभी पेट्रोल पे GST नहीं लगता, अभी आगे चल के मैं आपको समझाऊंगा, बट पेट्रोल पे अभी GST नहीं लगता, तो पुराने वाले टैक्स लगते हैं। तो पुराने वाले टैक्स हर गवर्नमेंट की अपनी अपनी मर्जी थी कि भाई कौन सा टैक्स लेंगे, कितना लेंगे। आपका जो क्वेश्चन था वो जो ऑनलाइन वाले हैं उनको नहीं पता चलेगा क्या क्वेश्चन था, तो मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। ऑनलाइन वाले को बता रहा हूँ मैं आपको कि भाई आपका क्वेश्चन था कि सर जब मैं गाड़ी लेने जाता हूँ, जैसे एक कार खरीदने गया, एक्स शोरूम प्राइस होता है एक, और एक होता है ऑन रोड प्राइस। तो एक्स शोरूम प्राइस तो कुछ भी हो, बट ऑन रोड प्राइस अगर सेम गाड़ी मान लेते हैं मैं स्विफ्ट ले रहा हूं, तो स्विफ्ट गाड़ी मेरे को दिल्ली में अलग रेट की मिलेगी, यूपी में अलग रेट की मिलेगी, अगर मैं हरियाणा से लूं तो अलग रेट की मिलेगी। तो ऐसा क्यों होता है, ये अलग अलग रेट क्यों आ जाते हैं? क्योंकि मैं एक बात बता दूं, जब आप कार खरीदते हो सिर्फ एक तरह के टैक्स नहीं होते, कई तरह के टैक्स होते हैं। पहला टैक्स तो GST होता है जो हर जगह सेम है अठारह परसेंट, लेकिन उसके बाद अलग अलग टैक्स कौन कौन से लगते हैं, जैसे रोड टैक्स आपको देना पड़ता है, रूट परमिट लेनी पड़ती है आपको उस जगह पे, उस रोड पे चलाने के लिए आपको बहुत सारे टैक्स और देने पड़ते हैं। वो टैक्स हर गवर्नमेंट का अलग अलग होता है, जैसे दिल्ली का अलग है, GST सेम है, ध्यान से सुनो, GST हर पूरे इंडिया में एक ही है, एक ही रेट चल रहा है, लेकिन जो और जो दूसरे टैक्सेस लगते हैं वो हर स्टेट के अलग अलग हो सकते हैं, जिसकी वजह से प्राइस ऊपर नीचे हो जाता है। समझ आ गया मैं क्या कह रहा हूँ? वैसे एक क्वेश्चन इससे रेलेवेंट था, अभी आप धीरे धीरे और आगे समझोगे तो आपको समझ आएगा। और कोई डाउट हो किसी का? तो चलो देखो मैं एक बार याद दिला देता हूं। मैंने आज बताया आपको इंडिया में दो तरह के टैक्स होते हैं मेनली, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। एक बात और बता दूं, डायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है बताओ जरा।
इनकम टैक्स। और इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है? GST. क्या GST ही एकमात्र इनडायरेक्ट टैक्स है? नहीं भाई, और भी हैं बहुत सारे टैक्सेस, लेकिन मुझे सिर्फ आपको क्या पढ़ाना है? GST. अच्छा, डायरेक्ट टैक्स भी क्या यही होता है इनकम टैक्स, या और भी होते हैं? बिल्कुल और भी होते हैं, जैसे वेल्थ टैक्स होता है, कोई बहुत अमीर है तो उसको वेल्थ टैक्स देना पड़ता है, तो उस केस में भी उनको डायरेक्ट टैक्स ही होता है वो, लेकिन वो भी हमें नहीं पढ़ना। हमें क्या पढ़ना है? GST और इनकम टैक्स। पहले बात करते हैं इनकम टैक्स की। इनकम टैक्स में क्या बताया मैंने आपको? डायरेक्ट टैक्स क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि आप अपना खुद से कैलकुलेशन करते हो, आपने कितना कमाया, आप अपनी आईटीआर फाइल करते हो और गवर्नमेंट को आप बताते हो भाई मेरा इतना टैक्स बनता है, और जितना टैक्स बनता है उतना आप गवर्नमेंट को जमा करा देते हो। ये बात क्लियर है? डायरेक्टली आप जमा कराते हो, इसीलिए इसको बोला जाता है डायरेक्ट टैक्स। लेकिन जरा अगर बात करें इनडायरेक्ट टैक्स की, तो इसमें क्या होता है, इसमें हमेशा कोई ना कोई मीडिएटर होगा। आप हमेशा पैसे डायरेक्टली गवर्नमेंट को नहीं दोगे, आप खरीदने वाले हमेशा पैसे किसको दोगे? दुकानदार को। दुकानदार को जब आप पैसे दोगे, दुकानदार गवर्नमेंट के पास जमा कराएगा। समझ आ गया? तो इसीलिए इसे क्या बोला जाता है? इनडायरेक्ट टैक्स। समझ आ गया? क्लियर है ये पॉइंट? अच्छा, अब सबसे बड़ी दिक्कत आई कि हम GST पढ़ना शुरू कर रहे हैं। पहले हम GST करेंगे क्योंकि टैली में उसका काम आएगा। टैली जब हम करेंगे तो उसमें GST के काम आएंगे। तो टैली अगर पढ़ने से पहले GST पढ़ रहे हैं तो GST में क्या क्या, GST कब लगेगा? तो भाई अगर आप गुड्स बेच रहे हो या फिर आप सर्विस बेच रहे हो, गुड्स बेच रहे हो तो GST लगेगा, या फिर सर्विस बेच रहे हो तो GST लगेगा। पहले तो थोड़ा सा आइडिया दे दिया मैंने गुड्स क्या होता है और सर्विस क्या होती है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद फिर मैंने आपको क्या बताया कि भाई टैक्स के इंडिया ने गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट ने, इंडिया गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ रेट्स फिक्स कर रखे हैं, चाहे वो पांच परसेंट हो, चाहे बारह हो, चाहे अठारह हो, कि हर आइटम पे इतने इतने टैक्स लगेंगे। लेकिन टैक्स लेंगे कैसे गवर्नमेंट आपसे? गवर्नमेंट ने बोला देखो भैया हम पूरे इंडिया में हम दो तरह की गवर्नमेंट है, एक स्टेट गवर्नमेंट है और एक सेंट्रल गवर्नमेंट है। तो पैसे तो दोनों को चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट को ज्यादा चाहिए उसमें कोई डाउट नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट को थोड़ा सा कम चाहिए। तो इसीलिए क्या बात की गई कि देखो भाई कौन सा स्टेट में आप बेच रहे हो, जैसे अगर आप सेम स्टेट में बेच रहे हो, सेम स्टेट में, तो उसे बोला क्या जाएगा, इंट्रा स्टेट सप्लाई। और अगर आप सेम स्टेट में बेच रहे हो तो आप क्या लगाओगे, सीजीएसटी और एसजीएसटी। आधा टैक्स सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दो और आधा टैक्स स्टेट गवर्नमेंट को दे दो। और अगर आप अपने स्टेट के बाहर जाके बेच रहे हो तो उसे क्या बोला जाता है, inter state, inter state supply. और ऐसे केस में आपको क्या लगाना पड़ेगा, आईजीएसटी और फुल रेट से लगाना पड़ेगा। सारे पैसे किसके पास चले जाएंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट बांटेगी जैसे भी बांटना हो। क्लियर है पॉइंट यहां तक? यहां तक की चीजें क्लियर हैं या नहीं? क्लियर है? चलो अब एक टॉपिक मुझे बताना है कि GST क्या सब पे लगता है, ये थोड़ी देर बाद डिस्कस करते हैं हम। पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि आप बड़ी देर से चिल्ला रहे हो कि GST लगता है, GST लगता है, और मैं अभी क्या बताऊं आपको, अभी मैं कल कल ही कपड़े खरीद के आ रहा हूं और हजार रुपए का वो दुकान वाले ने बोला कि कपड़ा हजार का, तो मैंने बोला भैया हजार फिर GST भी लोगे? उसने बोला अरे कैसी बात कर रहे हो, बस हजार रुपए दो कपड़े ले जाओ। तो उसने तो GST नहीं लिया। आप कैसे अब तब, तब से आप चिल्लाए जा रहे हो GST लगेगा, हर चीज पे लगेगा, हर चीज पे लगेगा। हमने तो नहीं देखा GST, मैं तो कपड़ा लेने गया नहीं ले, और तो और बर्गर खाने गया, बर्गर भी सौ रुपए का था, सौ रुपए ही देकर आया, मैं तो एक सौ पांच नहीं दिया मैंने। यानी कि कुछ दुकानदार तो टैक्स नहीं ले रहे, लेकिन कुछ दुकान ले रहे हैं, दुकानदार ले रहे हैं। जैसे कि मैं अभी गया था मैकडोनाल्ड में बर्गर खाने, तो वहां पे मेरे को बर्गर दिया, फिर पैसे और काट और लिया मेरे से, पांच परसेंट टैक्स ले लिया, ठीक है। तो कुछ लोग ज्यादा पैसे लेते हैं, यानी कुछ लोग GST ले रहे हैं और कुछ लोग नहीं ले रहे हैं, ऐसा क्यों बताओ भाई, किसी को कुछ पता हो तो।
उसके लिए शायद
हाँ, तो फिर क्यों नहीं ले रहे लोग? आप
मतलब जिनके पास GST नंबर है वही ले सकते हैं, जिनके पास।
ठीक है, और कोई बताओ।
टैक्स ना पे करना।
इसीलिए तो गवर्नमेंट आंख बंद कर क्यों रखी है? आपने बोला कि कोई टैक्स नहीं ले रहा क्योंकि पे ना करना पड़े। आपने एक, एक वर्ड बोला कि भाई बिल बनाओगे तब GST देना पड़ेगा। और कोई बताओ, गवर्नमेंट क्यों नहीं पकड़ती आपको कि बिल क्यों नहीं बना रहे? <laughs> जब गवर्नमेंट पकड़ेगी तब तब देखा जाएगा। तो चलो मैं एक सिंपल सी बात बता देता हूँ। जैसे ही GST आया तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, देखो भाई हम सबको नहीं पकड़ेंगे। पहले तो मैं थोड़ा सा आपको फिगर के साथ याद दिला दूं। जैसे ये बंदा है बर्गर खरीदने गया, बर्गर सौ रुपए का दिया, बस कोई GST की बात ही नहीं आई। इसने सौ रुपए दिए, दुकानदार ने पूरे और रख लिए। इसने पूछा भी कि भैया पांच रुपए गवर्नमेंट को दोगे क्या, तो इसने दो अच्छी खासी सुनाई कि मैं क्यों दूं गवर्नमेंट को, मैं तो अपना रखूंगा। लेकिन कभी कभी आप दुकान पे जाते हो तो वही सौ की जगह कितने का मिल जाता है, एक सौ पांच का, उसमें पांच रुपए बिल पे GST भी लिखा होता है, और आप वहां पे कितना देते हो, एक सौ पांच। और उससे पूछोगे भैया पांच गवर्नमेंट को दोगे, वो बोलेगा हाँ भाई देना ही पड़ेगा। तो ऐसा क्यों हो रहा है, ये भेदभाव क्यों? ठीक है, तो ये भेदभाव क्यों हो रहा है मैं आपको समझाता हूँ। पहले तो जब GST आया तो गवर्नमेंट ने बोला कि भाई सबको GST के अंदर नहीं लाएंगे, छोटे दुकानदार को छोड़ दिया जाएगा। भाई हर इंसान परेशान होगा, जो छोटे दुकानदार है वो कहां से GST लेंगे फिर देंगे, बहुत झंझट है उनके लिए। तो भाई छोटे दुकानदार को माफ कर दिया जाता है कि आप GST मत देना, और बड़े दुकानदार को बोला जाता है कि भाई आपको तो GST देना पड़ेगा क्योंकि आप बड़े दुकानदार हो। अब आपके मन में डाउट आएगा कि भाई छोटे दुकानदार बड़े दुकानदार कैसे फीता लेके नापते हैं कि भाई आप छोटे हो आप तो बड़े हो, ऐसे नहीं होता। रियल लाइफ में सेल के ऊपर देखी जाती है। अगर आप एक पर्टिकुलर लिमिट से ज्यादा सेल कर रहे हो तो आप माने जाते हो कि बड़े दुकानदार हो। तो कई जगह जब आप मॉल वगैरह में जाते हो हमेशा आपसे GST लिया जाता है, क्योंकि वो क्या कहते हैं भाई हमारी इससे ज्यादा सेल है। और कई बार आप कचौड़ी खाने जाते हो छोटे छोटे दुकानदार के पास तो वो नहीं लेते, कि कहते हैं कि हमारी इससे कम सेल है। समझ आ गया? जैसे मैं आपको बताता हूं थोड़ा सा, जैसे एक सिंपल सी बात करता हूं, लिमिट जो है दस लाख, बीस लाख और चालीस लाख की लिमिट है। अब आप बोलोगे ये कैसी लिमिट बता रहे हो, दस लाख, बीस लाख, चालीस लाख। तो कुछ आप क्या बेच रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है, आप गुड्स बेच रहे हो कि आप सर्विस दे रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है, और दूसरा आप कौन से स्टेट में रहते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब बहुत ज्यादा डिटेल में तो मैं तब जाऊंगा जब मैं आगे आपको जाके बताऊंगा। अभी मैं हल्का हल्का आइडिया दे रहा हूं, आप बस इतना समझो कि कुछ स्टेट में अगर आपने दस लाख से ज्यादा सेल कर दी तो आपको मान लिया जाएगा आप बड़े दुकानदार हो, और कुछ स्टेट में आपको चालीस लाख तक की लिमिट मिल जाएगी कि भाई चालीस लाख तक सेल करते हो तो आप माना जाएगा कि आप क्या हो, छोटे दुकानदार। चालीस लाख से ज्यादा सेल करते हो तो आपको GST नंबर लेना पड़ेगा और आपको बड़ा दुकानदार माना जाएगा। समझ आ गया? यानी चालीस लाख से कम आप अगर सामान बेचते हो तो आप बच जाओगे। अब आप बोलोगे देखो भले ही आप ये डिटेल में सारा बताना कौन से स्टेट में दस, कौन से में बीस, कहाँ पे चालीस, क्या लगता है, हरियाणा का तो बता दो, एटलीस्ट हरियाणा का तो बता दो, हमें कुछ तो आइडिया लग जाए। तो मैं आपको बता देता हूँ, और ध्यान रखना ये जो भी मैं बता रहा हूँ अभी सिंपल सा ही बता रहा हूँ, सिंपल ही बता रहा हूँ, धीरे धीरे चीजें चेंज होंगी। तो अभी मैं एकदम सिंपल वर्ड में एक लाइन में बोल देता हूँ, कल को आके लड़ाई मत करने ले जाना भैया आपने तो इतना बोला था। जब मैं आपको रजिस्ट्रेशन बताऊंगा कि किसको GST नंबर लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए, वहां पे पूरे रूल बताऊंगा आपको। अभी मैं यहाँ पे सिंपल वर्ड में बोल दे रहा हूँ, अगर आप हरियाणा में सर्विस सप्लाई करते हो, क्या करते हो, सर्विस सप्लाई, तो आपको जो लिमिट है 20 लाख है। अगर आप हरियाणा में सर्विस दे रहे हो, सर्विस समझ आ रहा है जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो अगर 20 लाख रुपए तक मैं आपको सर्विस देता हूं तो मेरे को GST नंबर लेने की कोई जरूरत नहीं है और मेरे को कोई भी आपसे टैक्स लेने की जरूरत नहीं है, ना ही गवर्नमेंट को जमा कराने की जरूरत है। समझ आ गया? 20 लाख से कम है तो मैं बच गया। और अगर मैं गुड्स बेचता हूँ, गुड्स, गुड्स तो समझ आ रहा है, तो हरियाणा में आपको कितनी मिल जाएगी लिमिट, 40 लाख। अब हमारे कई सारे स्टूडेंट होंगे जो कह रहे होंगे हम तो हरियाणा में नहीं है, हम तो मुंबई में है, महाराष्ट्र में है, तो बताओ, तो महाराष्ट्र का भी सेम रूल है। अब और भी स्टूडेंट और होंगे जो दिल्ली में बैठे होंगे, उनका भी सेम रूल है, ठीक है। इनमें और भी कई स्टूडेंट होंगे राजस्थान में बैठे होंगे, उनका भी सेम रूल है। तो कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनके यही रूल लगते हैं, मोस्टली स्टेट ऐसे हैं जिनके यही रूल है। अगर आप सर्विस देते हो तो 20 लाख तक आपको छोटा दुकानदार माना जाएगा, आपको कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है, कोई GST नंबर लेने की जरूरत नहीं है। और अगर आप गुड्स बेचते हो तो आपकी लिमिट कितनी हो जाएगी, 40 लाख रुपए तक आपको कोई GST देने की जरूरत नहीं है। समझ आ गया? इसीलिए आप कभी-कभी किसी किसी बर्गर वाले के पास जाते हो तो वो GST आपसे क्यों नहीं ले रहा होता है, 100 रुपए का बर्गर 100 में ही क्यों दे देता है, क्योंकि वो डिक्लेयर कर रहा है, वो मान के चल रहा है कि मेरी जो सेल है वो 40 लाख से कम है और मैं क्या हूं, छोटा दुकानदार। समझ आ गया? ठीक है। लेकिन आपको मैं आगे चल के जब भी मैं बोलूंगा 20 लाख बोलूंगा और आप 20 लाख ही याद रखना। मैं अभी जो बोलूंगा आगे चल के 20 लाख से कम बेच रहा है तो मैं बोलूंगा छोटा दुकानदार, 20 लाख से ज्यादा बेच रहा है तो बोलूंगा बड़ा दुकानदार। लेकिन अब आप बोलोगे भाई 20 क्यों बोल रहे हो, तो 10 20 40 तीनों लिमिट है और कैसे कैसे है वो भी बताऊंगा। और कई जगह ऐसी लिमिट है कि भाई 1 रुपए का भी सामान बेचोगे तो GST नंबर लेना पड़ेगा। तो ऐसी कई सारी कंडीशन है, वो सब धीरे धीरे पढ़ेंगे। अभी बस आप इतना समझो कि भाई कोई छोटा दुकानदार है, अगर इसकी इतने से कम सेल करता है, जैसे 20 लाख या 40 लाख या 10 लाख, इससे कम सेल कर रहा है तो वो छोटा दुकानदार है, इसीलिए वो मेरे से GST नहीं ले रहा। समझ आ गया? तो कई जगह आप जाते हो कपड़ा खरीदने तो सिर्फ 1000 रुपए का कपड़ा 1000 ही देकर आ जाते हो। कई रेस्टोरेंट में आप जाते हो, रेस्टोरेंट तो मोस्टली GST नंबर ले लेते हैं, बट कई ढाबे पे आप जाते हो तो 100 रुपए का 100 रुपए ही देकर आते हो, आप अलग से कोई पैसा नहीं देकर आते। समझ आ गया? लेकिन कुछ लेते हैं क्योंकि वो कह रहे हैं कि हम 40 लाख से ज्यादा सेल करते हैं। अब आप बोलोगे कि मान लेते हैं इस तरह तो सभी बोलते हैं हम 40 लाख से कम सेल करते हैं, तो भाई अगर आप 40 लाख से कम सेल करते हो तो आपके अकाउंट में भी 40 लाख से कम आने चाहिए ना। अगर आप कह रहे हो कि मेरी 40 लाख से कम सेल है तो आपके अकाउंट में भी 40 लाख से कम रुपए आने चाहिए। पता चला यूपीआई करवाते रहो, 50 लाख 60 लाख 70 लाख आ रहे हैं, फिर एक दिन नोटिस आएगा।
कैसा
हाँ कैश आ रहे हैं तो गवर्नमेंट को पता नहीं चलने वाला ना, बट आप अगर बहुत तेज हो तो कैश भी जाके जमा कराओ बैंक में, जो आपके पास कैश आया तो आप फिर फंस जाओगे। तो देखो अधिकतर लोग क्या करते हैं, उनके पास अधिकतर लोग, मैं बता रहा हूँ मेरे घर के पास में एक कचौड़ी वाला रहता है, आपने देखा होगा एसएलएफ मॉल के सामने रहता है वो कचौड़ी वाला। मुझे लगता है वो 40 लाख से ज्यादा की सेल कर देता है, मुझे ऐसा पर्टिकुलर लगता है। लेकिन ये वीडियो कोई इनकम टैक्स ऑफिसर देख रहा होगा तो उसके पास आ जाएगा, तो मैं बोल रहा हूँ नहीं करता भाई वो <laughs> नॉर्मल सा आदमी है, गरीब बंदा है। लेकिन अब आप बोलोगे कि भाई तो वो कैसे मैनेज करते हैं, वो 40 लाख से कम की सेल कर रहे हैं, ज्यादा की सेल कर रहे हैं, बट फिर भी GST नंबर नहीं ले रखा, कैसे मैनेज करते हैं? सबसे पहली कंडीशन, मैं आपको थोड़ा सा बता रहा हूँ, लेकिन एक बात सुन लो, दुकानदार का कभी भी GST नंबर लेने से कोई नुकसान नहीं होता। मैं आपको समझाऊंगा, पूरा समझाऊंगा तो समझाऊंगा। तो मैं कभी भी टैक्स चोरी की एडवाइस नहीं दूंगा, आपको टैक्स देना चाहिए गवर्नमेंट को, क्योंकि आप जितना टैक्स दोगे तभी तो चंद्रयान फोर जाएगा, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो जाएंगी, ठीक है। तो आपका टैक्स देना बहुत जरूरी है, टैक्स चोरी कभी नहीं करना चाहिए। हाँ, टैक्स प्लानिंग करके टैक्स सेव करना चाहिए। टैक्स सेव करना एक अलग चीज है और टैक्स चोरी करना एक अलग चीज है। तो हम जो भी पूरी इस पूरी क्लास में डिस्कस करेंगे वो टैक्स सेविंग करेंगे कि भाई टैक्स बचाना कैसे चाहिए। अब टैक्स चोरी करके आप बच नहीं सकते, कभी ना कभी पकड़े जाओगे। तो टैक्स चोरी कैसे करना है वो हम उसके बारे में डिस्कशन नहीं करेंगे, बट मैं छोटे छोटे दुकानदार की एक बार बात बता देता हूँ कि वो कैसे करते हैं। पहले तो वो कैश लेते हैं मोस्टली पैसा। जब आप बोलोगे भैया फोन पे, कहेंगे फोन पे मत कर, बस बजेगा नहीं तो तुझे खड़ा करके रखूंगा जब तक बजेगा नहीं, ऐसा बोलते हैं तो कई लोग डर जाते हैं यार बजा नहीं तो। <laughs> तो वो क्या करते हैं, पैसे दे देते हैं, भैया बीस रुपए ले लो यार। तो वो कैश का क्या करते हैं, कैश को रख लेते हैं। तो कैश से तो गवर्नमेंट को पता ही नहीं चला कि भाई आपने बेचा। जो अकाउंट में लेते हैं वहां पे आप फंस सकते हो कि भाई चालीस लाख से ज्यादा मत लो। अच्छा, कई दुकानदार जिनके चालीस लाख से ज्यादा आते हैं वो क्या करते हैं, वो अलग अलग यूपीआई का यूज करते हैं। वो क्या करते हैं, पहले अपने अपने अकाउंट नंबर से कनेक्ट करके रखते हैं उसको, तो जब आप पे करोगे उसको तो उनके अकाउंट में जाएगा। फिर दूसरे क्या होते हैं, फिर जब लगता है कि तीस पैंतीस लाख आ गया तो अब हटाओ हटाओ अपना हटाओ, अपनी वाइफ का लगा दो। फिर उसके बाद उनके में तीस पैंतीस आ गया तो हटाओ अपने बच्चे का लगा दो। तो ऐसे करके आप हर अकाउंट में पैसे कुछ कुछ ले लेते हैं जिससे वो बच जाते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट नहीं करूंगा भाई टैक्स दो, क्योंकि टैक्स जैसे जैसे दोगे उतना अच्छा है। तो अभी समझ आया कि क्यों कोई लोग नहीं ले रहा GST और क्यों कोई ले रहा है, समझ आ गया? अच्छा, अगर मान लेते हैं कि आपको एक चीज पता चल गई कि भाई मेरी तो सेल बढ़ रही है, जैसे आपकी सेल है चालीस लाख से ज्यादा होने वाली है, या बीस लाख से ज्यादा, या दस लाख से ज्यादा, किस स्टेट में रह रहे हो और क्या आइटम बेच रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको क्या करना होगा, जैसे ये ओनर है, इसकी सेल बढ़ रही है तो इसको क्या करना पड़ेगा, तुरंत GST नंबर के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। जब इसको दिख रहा है कि मेरी सेल हो रही है। अच्छा, एक बात और बता दूं, वॉलंटरी भी आप अप्लाई कर सकते हो। वॉलंटरी का मतलब आप अपनी मर्जी से, आपकी सेल है ही नहीं, आप तो जीरो रुपए का माल बेचते हो, बट आपने कहा GST नंबर लेना है, कूल लगता है, तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो गवर्नमेंट आपको GST नंबर दे सकती है। सबसे पहले आप तो बिजनेस वाले हो, आपकी सेल बढ़ रही है या फिर आपका मन कर रहा है तो आप अप्लाई कर दो GST नंबर, ठीक है। जब आप अप्लाई करोगे तो ऑफिसर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा। डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स। जब हम GST रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं वो पढ़ेंगे तब वहां पे मैं बताऊंगा। अभी मैं हल्का हल्का आइडिया दे रहा हूं, अभी हम ओवरव्यू देख रहे हैं बस, किसी भी चीज के डेप्थ में नहीं जा रहे, ठीक है। तो क्या होगा ऐसे में, आप जो भी डॉक्यूमेंट्स दोगे, जैसे सिंपल मैं बोल दूं रेंट एग्रीमेंट देना होता है, बिजली का बिल देना होता है, आपकी आपकी फोटो चाहिए होती है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, वो सारी चीजें गवर्नमेंट वेरीफाई करती है, ऑफिसर उनके वेरीफाई करते हैं, और उनको अगर लगता है कि हाँ सब कुछ ठीक है तो आपको GST नंबर मिल जाता है, ठीक है, वो आपको GST नंबर अलॉट कर देते हैं। समझ आ गया? अब आपके पास GST नंबर आ जाएगा उसके बाद ही आप बिल काट सकते हो, समझ आ गया? मतलब ऐसा नहीं है कि मैं किसी को, मैं मैंने GST नंबर नहीं लिया, मैंने मैं एक ढाबा खोल दिया, GST नंबर नहीं लिया, अब कोई भी आता है मैं कहता हूं देख भाई सौ रुपए की दाल और पांच रुपए टैक्स, एक सौ पांच दे जा, अब वो तो सामने वाला बंदा तो 105 दे देगा मुझे, 100 मैं रखूंगा और 5 भी मैं ही रखूंगा क्योंकि GST नंबर ही नहीं है। समझ आ गया? तो ऐसे नहीं कर सकते, ये फ्रॉड है। आपको जब गवर्नमेंट, आपको पहले आपकी सेल बढ़ रही है या फिर आप सेल बढ़ने से पहले ही आप GST नंबर के लिए अप्लाई कर दो, जब आपके पास GST नंबर आएगा तभी आप बिल बना सकते हो। समझ आ गया? और जब आप बिल बनाओगे तो बिल पे तब आप टैक्स लोगे, और जब आप टैक्स लोगे तो गवर्नमेंट को जमा भी कराओगे। समझ आ गया? तो पहले तो आपको GST नंबर लेना पड़ेगा। अब जब GST नंबर मिलता है तो ये इंटरव्यू में कई बार पूछ लिया जाता है ये कि GST नंबर जब आपको मिलता है तो वो कितने अंक का होता है, तो बताओ जरा कितने अंक का होता है? 15 देख के बता दिया या कई लोगों को पहले से पता होगा। तो कितने डिजिट का होता है GST नंबर? 15 डिजिट का। कैसे होता है बताओ, कोई बताएगा? किसी को कुछ आइडिया हो? पहले दो अंक कौन से होते हैं? कई लोगों को पता है तो वो बोल रहे हैं स्टेट कोड, कई लोग देख के बोल रहे हैं स्टेट कोड। मैं आपको बताता हूं, देखो GST नंबर को गवर्नमेंट ने बड़ा दिमाग लगा के प्लान किया। कैसे प्लान किया? सबसे पहले जो शुरू के दो अंक होंगे उससे आपको देखते ही पता चल जाएगा कि कौन से स्टेट का GST नंबर है। यानी हर स्टेट को कोड बना दिया गया। कोड कैसे बनाया गया मैं आपको स्टेट दिखाता हूं पहले, तो वहां से आप समझोगे। जैसे हो सकता है मैं इधर उधर थोड़ा बहुत एक दो अंक इधर उधर बोल जाऊं तो आप ये मत बोलना। जैसे जम्मू है, जम्मू कश्मीर कोड डाल दिया जीरो वन, अभी तो चेंज हो गया, लद्दाख हो गया अलग, बाद में बताऊंगा इसके बारे में। तो जैसे जीरो वन डाल दिया, ऊपर से देखो नॉर्थ साइड से कोड दिया गया कि जम्मू कश्मीर का कोड क्या होगा जीरो वन। अच्छा हिमाचल का कोड क्या होगा जीरो टू, पंजाब का कोड क्या होगा जीरो थ्री, अच्छा चंडीगढ़ का कोड क्या होगा जीरो फोर, यूके यानी उत्तराखंड का कोड क्या होगा जीरो फाइव, हरियाणा का कोड क्या होगा जीरो सिक्स। ठीक है, तो इस तरीके से ऊपर से लेके नीचे तक ऐसे ऐसे स्टेट के कोड बना दिए गए। उसके बाद देखोगे दिल्ली का कोड जीरो सेवन, राजस्थान का जीरो एट, उसके बाद और आगे जाओगे यूपी का जीरो नाइन, बिहार का टेन, और ऐसे करके बहुत सारे बनाए गए। महाराष्ट्र में जाओगे तो महाराष्ट्र का ट्वेंटी सेवन, तो इतने ज्यादा तो मुझे भी याद नहीं है, सबके तो याद नहीं है, बट नॉर्मली ऐसे ही बनाए गए, ऊपर से शुरू किया गया है, यानी ऊपर वाले को जीरो वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, ऐसे करके जीरो फाइव जीरो सिक्स। तो हरियाणा में अगर मैं GST नंबर अप्लाई करता हूं तो बताओ मुझे कहां से GST नंबर मिलने वाला है? आपको GST नंबर मिलने वाला है जीरो सिक्स से। अगर मैं मेरी मान लेते हैं बिजनेस दिल्ली में है और मैंने GST नंबर अप्लाई किया तो कहां से जीरो GST नंबर मिलेगा? जीरो सेवन। समझ आ गया? तो हर स्टेट वाइज, अगर मैं राजस्थान में रहता हूं तो जीरो एट, अगर मैं मुंबई में रहता हूं महाराष्ट्र में तो महाराष्ट्र का क्या मिलेगा मेरे को ट्वेंटी सेवन। समझ आ गया? तो GST नंबर अप्लाई करने से पहले ही आपको पता होगा कि पहले दो अंक कौन सा होगा। अच्छा अगले दस अंक कौन से होंगे? अगले दस अंक आपका पैन नंबर होगा एग्जैक्ट। अच्छा इसका मतलब बिना पैन कार्ड के क्या आप GST नंबर के लिए अप्लाई कर सकते हो? नहीं, आपके पास GST नंबर तभी मिलेगा जब आप अपना पैन कार्ड लगाओगे। ठीक है, पैन कार्ड के साथ ही अप्लाई होता है। तो शुरू के बारह अंक तो मैं बता दूं ऐसे ही है, फिक्स है। दो अंक आपका स्टेट कोड, अगला दस अंक आपका PAN card as it is रहेगा, एज it is. और ये इंटरव्यू में पूछे जाते हैं और कई लोगों से ये भी पूछा जाता है पैन कार्ड का कैसे कितने डिजिट होते हैं, देख लो ध्यान से, और काम करते समय आपको बहुत जरूरत पड़ने वाली है।
शुरू के पांच अंक अल्फाबेटिकली होते हैं, पता है ना पैन कार्ड के। आप अपना पैन कार्ड आज जाके देखना तो शुरू के पांच अंक जो होते हैं अल्फाबेटिकली होते हैं, जैसे ए बी सी डी ऐसे करके, तो शुरू के पांच अंक होते हैं। उसके बाद अगले चार अंक कौन से होते हैं, न्यूमेरिक। न्यूमेरिक मतलब उसमें नंबर होते हैं वन टू थ्री फोर ऐसा कुछ करके। आप अपना पैन कार्ड जाके आज मैच करना। और लास्ट अंक, ये जो दसवां अंक होता है वो भी क्या होता है आपका, अल्फाबेटिकली। तो इस तरीके से आपका पैन कार्ड बना होता है। तो जब आप GST नंबर अप्लाई करोगे तो शुरू के दो अंक आपके स्टेट कोड होंगे, अगले दस अंक कौन से होंगे बताओ, आपका exact PAN card, exact PAN card. उसके बाद जो तेरहवां अंक होता है, तेरहवां अंक वो होता है एक स्टेट में कौन सा GST नंबर अप्लाई कर रहे हो। जैसे मान लेते हैं मैं हरियाणा में हूं, हरियाणा में मैंने पहली बार GST नंबर अप्लाई किया तो मेरे को यहाँ पे मिलेगा वन, ठीक है। हरियाणा में मैंने एक GST नंबर है मेरे पास और मैंने दूसरा अप्लाई किया हरियाणा में, तो मेरे को यहाँ पे जो कोड मिलेगा वो क्या होगा, टू। और हरियाणा में अगर मैंने तीसरी बार अप्लाई किया GST नंबर, ध्यान रखना आ, मेरे पास होने चाहिए दो GST नंबर, चाहे मैंने बंद कर दिया हो बाद में, तो जब तीसरी बार अप्लाई करूंगा तो क्या मिलेगा, थ्री। समझ आ गया। तो ये क्या होता है, number of registration in a state. एक स्टेट में आपने कौन सा वाला नंबर रजिस्ट्रेशन लिया, पहली बार करोगे तो वन, दूसरी बार करोगे तो टू, तीसरी बार करोगे तो थ्री। एक चीज क्लियर कर दूं, पहली बार मान लेते हैं मैंने अप्लाई किया बट डॉक्यूमेंट गलत लगा दिए और रिजेक्ट हो गया, तो जब मैं दूसरी बार अप्लाई करूंगा तो पहला ही तो माना जाएगा, तो वन ही आएगा। जब GST नंबर आएगा तो क्या माना जाएगा, वन। जो पहली बार आएगा वो वन, जो दूसरी बार आपने दूसरा GST नंबर अप्लाई किया तो टू, तीसरा किया तो थ्री। एक पर्टिकुलर स्टेट में मान लेते हैं मेरी दुकान है एक दिल्ली में भी, एक दिल्ली में भी है और एक हरियाणा में भी है। तो जब मैंने पहले दिल्ली में अप्लाई किया था तो एक GST नंबर आ गया होगा, जीरो सेवन से शुरू हुआ होगा, फिर मेरा पैन कार्ड और फिर अंक कौन सा होगा, वन। और फिर मैंने हरियाणा में जब अप्लाई किया तो फिर कैसे आया होगा, जीरो सिक्स से, फिर मेरा पैन कार्ड और फिर भी क्या होगा, वन। क्योंकि एक पर्टिकुलर स्टेट में कौन सा नंबर आप अप्लाई कर रहे हो, हरियाणा में पहला है, दिल्ली में पहला है। समझ आ गया। अब आप बोलोगे मेरी दो दिल्ली में भी दुकान है और हरियाणा में भी दुकान है, क्या मैं एक GST नंबर से दोनों का काम नहीं चला सकता? बिल्कुल नहीं, आपको हर स्टेट में अलग अलग GST नंबर लेना पड़ेगा। वैसे इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन मैं एक बात बता दूं, GST नंबर स्टेट वाइज होता है। तो आप हरियाणा में हो तो हरियाणा में आपने एक GST नंबर ले लिया, तो दिल्ली में अगर आपकी दुकान खुलेगी तो दिल्ली में आपको अलग GST नंबर लेना पड़ेगा। अगर फिर किसी और स्टेट में आपने यूपी में खोल दी दुकान तो यूपी में अलग GST नंबर लेना पड़ेगा। समझ आ गया? तो हर स्टेट में आपको अलग अलग GST नंबर लेना पड़ेगा, पहली बात। अच्छा, अब आपके मन में एक बात आएगी, मान लेते हैं हरियाणा में ही मेरी चार दुकान है, फिर ये हरियाणा है, हरियाणा के अंदर में मेरी चार दुकान है, फिर अब आपके पास यहाँ पे चॉइस है, चारों दुकान को एक GST नंबर से चला सकते हो। इसके बारे में वैसे डिटेल डिस्कशन आगे चल के हम करेंगे, बट मैं हल्का हल्का आइडिया दे रहा हूँ, क्योंकि कुछ लोगों को जो थोड़ी थोड़ी नॉलेज होती है ना तो वो बड़ी दिक्कत देती है। वो कहते हैं कि भाई लग रहा है इनको खुद ही नहीं आता होगा तभी ठीक से नहीं बताया हमें, तो इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा एडवांस में जाके बता रहा हूँ। बाकी हर चीज की डिस्कशन डिटेल में अलग से होगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन जब हम पढ़ेंगे तो उसका डिटेल में मैंने बताया ना रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, तो जब मैं उस पॉइंट पे आऊंगा तो वहां पे डिटेल में डिस्कशन करूंगा कि कब कब कहां कहां GST नंबर लेना है, बट थोड़ा थोड़ा आइडिया दे दे रहा हूं। अगर आप हरियाणा में आपकी चार दुकान है तो आपकी चॉइस है चार दुकान में चार GST नंबर ले लो, चलेगा। चारों दुकान का एक GST नंबर से भी काम कर सकते हो, चलेगा। आप हरियाणा में आपकी सौ दुकान है, सौ पे एक GST नंबर चला सकते हो? हाँ, एक GST नंबर से आप सौ दुकान चलाओ, दो सौ दुकान चलाओ, कोई मना नहीं है, लेकिन एक स्टेट में ही होनी चाहिए। अगर आपकी एक दुकान हरियाणा में है, एक दुकान दिल्ली में है, तो आपको दो GST नंबर लेना पड़ेगा, क्योंकि दोनों स्टेट अलग अलग हो गया। समझ आ गया मैं क्या कह रहा हूं? यानी कि हर स्टेट में आपके पास जितनी दुकान होगी, हर स्टेट में एक GST नंबर तो आपको लेना ही पड़ेगा, हर स्टेट में एक GST नंबर। क्लियर हुआ पॉइंट मैं क्या कहना चाह रहा हूं? पक्का? चलो एक क्वेश्चन पूछता हूं आपसे, आप बताना मुझे। मान लेते हैं मेरी दिल्ली में है दो दुकान और हरियाणा में है पांच दुकान। अब बताओ मुझे कितने GST नंबर लेने पड़ेंगे?
मिनिमम दो।
कम से कम दो। कम से कम दो क्यों? एक दिल्ली के लिए अलग लेना पड़ेगा और एक हरियाणा के लिए अलग लेना पड़ेगा। अच्छा बताओ जरा, दिल्ली में एक GST नंबर से दोनों दुकान चला सकता हूं? हाँ। अगर मैं चाहूं दो GST नंबर ले लूं तो मिल सकता है। पहले गवर्नमेंट ने रेस्ट्रिक्शन लगा रखी थी कि भाई पहले नहीं देती थी गवर्नमेंट कि भाई एक स्टेट में एक ही चलाओ ना, क्यों इतना नौटंकी कर रहे हो। बट अभी पहले गवर्नमेंट बोलती थी अगर दोनों दुकान अलग अलग है, जैसे एक कपड़े की दुकान है आपकी और एक मोबाइल की दुकान है, तो आप दो ले लो क्योंकि दोनों बिजनेस अलग है। ये पहले होता था। अब गवर्नमेंट ने कोई ऐसे रूल नहीं रख रखे, आपकी जितनी मर्जी उतने GST नंबर लो, अलग अलग दुकान होनी चाहिए। मतलब अगर दो बिजनेस है आपका तो दो, सेम तरह का बिजनेस हो, दोनों में आप कपड़े ही बेचते हो, तो भी आप चाहो तो दोनों GST नंबर, दो GST नंबर ले सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। समझ आ गया? तो एक GST नंबर से भी चला सकते हो दिल्ली वाले और दो GST नंबर भी ले सकते हो, वो आपकी चॉइस है। अब बताओ हरियाणा में कितने लेने पड़ेंगे? बिल्कुल आपकी चॉइस है, एक लेना एक लो, पांच लेना पांच लो। अच्छा दो से काम चला सकता हूं, दो से, दो GST नंबर। हाँ ऐसा हो सकता है आप कह रहे हो इस दो दुकान के लिए एक GST नंबर ले लिया, इन तीन दुकान के लिए अलग से एक GST नंबर ले लिया, आपकी मर्जी है। बट मिनिमम आपको दो तो लेने ही पड़ेंगे, एक हरियाणा में और एक दिल्ली में। समझ आया मैं क्या कहना चाह रहा हूं? पक्का? इतनी चीजें अगर आपकी क्लियर हैं तो कोई डाउट है तो पूछ लो। आज मैं आ, आगे नहीं बताऊंगा क्योंकि ऐसा ना हो कि बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाए आपको, बहुत ज्यादा चीजें सुनने लगोगे तो फिर आप परेशान भी हो जाओगे। ठीक है, तो एक शॉर्ट रिवीजन और क्लास हम ऑफ करेंगे। इसी बीच में अगर आपका कोई डाउट होगा तो आप पूछ सकते हो, रिकॉर्डिंग में ही आ जाए ताकि डाउट्स, और अगर किसी का कोई डाउट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, हम क्लास ऑफ कर देंगे। ठीक है, मैं एक बार सिंपल वर्ड में बोलूं, आज हमने टैक्स पढ़ना शुरू किया, डिटेल में पढ़ रहे हैं या शॉर्ट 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 में, तो अभी शॉर्ट में पढ़ रहे हैं, आगे चल के डिटेल में पढ़ेंगे। अभी मैंने आपको बताया कि भाई इंडिया में टैक्स की जरूरत है, और इंडिया में क्या हर कंट्री में टैक्स की जरूरत है। अब आप बोलोगे दुबई तो नहीं लेता टैक्स, दुबई इनकम टैक्स नहीं लेता, दूसरे तरह के टैक्स लेता है। पता है ना ये बात तो सबको पता थी कि नहीं? दुबई इनकम टैक्स नहीं लेता और दूसरे तरह के टैक्स लेता है। और कई लोग, कई जानकार होते हैं जो इंडिया में बहुत बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, वो कहते हैं इंडिया में भी इनकम टैक्स बंद कर देना चाहिए, GST लो ना, आप GST तो ले रहे हो, और, और दूसरे तरह के टैक्स लो। कुछ मैंने एक वीडियो देखी थी, कोई बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट था, उसने बोला था कि भाई ये बंद कर दो, GST बंद कर दो, इनकम टैक्स बंद कर दो, सब बंद कर दो, ट्रांजेक्शन टैक्स लगाओ एक परसेंट, मतलब आप किसी को भी पैसा दे रहे हो तो एक परसेंट टैक्स लग जाएगा अपने आप।
तो वो वाला टैक्स लगाओ। तो भाई सबकी अपनी अपनी चॉइस है, बाकी गवर्नमेंट को जहां से मोटा पैसा आएगा गवर्नमेंट तो वही करेगी। तो गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, बिना पैसे के कोई भी देश नहीं चल सकता, ये तो क्लियर है। इसीलिए मैं आपको भी सजेस्ट करूंगा कभी भी टैक्स चोरी मत करना, टैक्स चोरी करने के पीछे मत भागना, टैक्स सेविंग करने के पीछे भागना। टैक्स सेविंग करना होता है प्लानिंग करके, मतलब आप प्लान करो अच्छा अच्छा, ठीक है, जो रूल्स हैं उन रूल को फॉलो करते हुए आप टैक्स बचाओ जितना ज्यादा। यही काम तो होता है चार्टर्ड अकाउंटेंट का, यही काम होता है। आप हमारे पास आओगे, आप अपनी रिटर्न खुद से भरोगे, ज्यादा टैक्स पे कर दोगे। आप हमारे पास आओगे तो हम रूल्स के हिसाब से आपका टैक्स कम भरवाएंगे, रूल्स के हिसाब से, ध्यान रखना, प्रॉपर प्लानिंग के साथ, ताकि कल को कोई नोटिस ना आए, समझ आया? इसीलिए ज्यादातर लोग सीए के पास भागते हैं अपनी रिटर्न भराने के लिए, बट आप अपनी नॉलेज लो ना, आप उतनी नॉलेज लो, आप लोगों का टैक्स बचाओ और आप लोगों से चार्ज करो। चलो, बाकी सीए तो आपको पता ही है कि टॉप लेवल पे आ जाते हैं। अब आप अकाउंट टैक्स की बात कर रहे हो तो सबसे ऊपर कौन है? सीए है, ठीक, उसके बाद और कोई आते हैं, बट हाँ बिल्कुल आप उतनी नॉलेज लो, आप आगे बढ़ो। तो इंडिया में टैक्स की, इंडिया में हर जगह टैक्स की जरूरत है, इसी वजह से हम टैक्स देते हैं। दो तरह के टैक्स होते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। डायरेक्ट यानी कि GST, सॉरी डायरेक्ट यानी कि इनकम टैक्स और इनडायरेक्ट यानी कि GST. अगर मैं GST की बात करूं तो GST में गुड्स पे भी टैक्स लगता है और सर्विस पे भी टैक्स लगता है। अगर आप बोलो कि कब क्या लगता है तो देखो हर आइटम के रेट फिक्स कर दिए गए हैं कि भाई इस पे इतना टैक्स लगेगा, इस पे इतना टैक्स लगेगा। आप वो आइटम इंडिया में बेचोगे तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। कितने तरह के टैक्स? तीन तरह के वैसे देखा जाए, दिया, देखा जाए तो सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। कब सीजीएसटी एसजीएसटी लगता है? जब हम सेम स्टेट, लेकिन उसको बोलते क्या है? सेम स्टेट को बोलते क्या है? इंट्रा स्टेट। अच्छा, जब हम दूसरे स्टेट में बेचते हैं तो क्या लगता है? आईजीएसटी, और उसको क्या बोलते हैं? Inter state. यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब उसके बाद मैंने एक, एक पॉइंट छोड़ दिया है, वो अगली क्लास में कवर करेंगे। फिर मैंने बोला भाई आप तो बड़ी देर से चिल्ला रहे थे GST GST, हम तो खुद से आप, मेरी आप में से खुद की कई लोगों की दुकान होगी और वो जब से सुन रहा होगा वो कह रहा होगा मैं तो नहीं लगाता GST. तो रीजन क्या है? क्योंकि आप छोटे हो, हाइट में नहीं, आ, सेल जो आपकी जो सेल है वो कम है, जिसकी वजह से आपको गवर्नमेंट ने क्या बोल रखा है कि भाई आप बच जाओगे, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, लिमिट कैसे देखी जाती है, कब छोटा माना जाएगा? दस, बीस, चालीस। अब भाई कब दस लाख, कब बीस लाख, कब चालीस लाख, वो हम डिस्कशन डिटेल में बाद में करेंगे, बट मैंने आपको हल्का सा आइडिया दे दिया। आप हरियाणा में रहते हो, आप दिल्ली में रहते हो, आप गुजरात में रहते हो, इन सब जगह जो रेट है वो है बीस लाख फॉर सर्विस और चालीस लाख फॉर गुड्स। लेकिन इसकी कुछ कंडीशन है, जैसे अब मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि आप जैसे जैसे बताऊंगा उतना कंफ्यूजन बढ़ेगी, तो हम वो डिटेल डिस्कशन बाद में ही करेंगे। तो अभी ये बात समझ आ गया, इतनी पॉइंट तो क्लियर हो गया। और अगर आपको GST नंबर चाहिए तो आप कैसे अप्लाई करते हो? अच्छा, ये पूरा बताया ही नहीं मैंने, मैंने आपको तेरह अंक तक ही बताए थे, उसके आगे मैं बोलना भूल, भूल गया, अभी मैं बता देता हूँ, कोई नहीं। जब आप GST नंबर अप्लाई करते हो तो टोटल कितने अंक मिलते हैं आपको? पंद्रह डिजिट का, जिसमें से शुरू के दो डिजिट कौन से होते हैं? आपका स्टेट कोड। कैसे स्टेट कोड डिसाइड किया गया पता चल गया होगा आपको, भी सबसे ऊपर से लेके नॉर्थ नॉर्थ से लेके देखा गया है। उसके बाद दूसरा क्या है, अगले दस अंक कौन से होते हैं आपके पैन कार्ड वाले। तेरहवां अंक कौन सा होता है, एक पर्टिकुलर स्टेट में आपने कौन सा GST नंबर अप्लाई किया, पहला दूसरा तीसरा ऐसे। और लास्ट के दो अंक जो होते हैं वो रैंडमली होते हैं, कुछ भी आ जाते हैं, मतलब कुछ भी जो भी पंद्रह अंक होते हैं। यानी आज मान लेते हैं मैं GST नंबर अप्लाई कर रहा हूं तो मुझे शुरू के तेरह अंक तो पता ही होंगे, बस लास्ट के दो अंक देखना है कि भाई क्या देती है गवर्नमेंट। शुरू के तेरह अंक फिक्स रहेगा, कौन सा, पहला स्टेट कोड मेरा, मैं हरियाणा में रहता हूं तो जीरो सिक्स, अगला मेरा पैन कार्ड का दस नंबर एग्जैक्ट होगा, तेरहवां वन ही आना है क्योंकि मैं पहली बार अप्लाई करूंगा, चौदहवां पंद्रहवां मुझे नहीं पता क्या आएगा, बस वो पता चल जाता तो फिर मेरे को GST नंबर अप्लाई करने से पहले ही पता होता कि मेरा क्या GST नंबर आने वाला है, लेकिन अभी नहीं पता होता, लास्ट के दो अंक कुछ भी आ सकते हैं। समझ आ गया, रैंडमली कुछ भी वर्ड आते हैं। तो इतने ही डिस्कशन आज के लिए काफी है, कोई डाउट है पूछो, नहीं तो हम क्लास ऑफ कर बोलो भाई, ऑफ कर दो, डन।